Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 22nd of November 2021. तो गाइस आज है तारीख 22 नवंबर 2021 और है मंडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है DeepakYadavEducation. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। नाउ ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आपको डेली बेसिस पर The Hindu Newspaper मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के Video का पीडीएफ मिल जाता है, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के एक क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है सतमाला हिल्स को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि upsc प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। क्वेश्चन क्या है, ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट को किसके थ्रू प्रिपेयर किया गया है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, A European Central Bank, B International Monetary Fund, C International Bank for Reconstruction and Development, या फिर D Organisation for Economic Cooperation and Development. इसका सही आंसर आप लोग को सर्च करना है, फिर आकर नीचे कॉमेंट सेक्शन में देना है रोजाना की तरह। साथ ही साथ इसका जो करेक्ट आंसर है मैंने आप लोग को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी जाकर आप लोग इसको एक बार चेक कर सकते हो। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। पहली चीज़ तो ये आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा नहीं। देखो यहाँ पर राजस्थान के कैबिनेट के बारे में चर्चा की गई है। होगा क्या, ये आर्टिकल आज नहीं तो कल फिर एडिटोरियल पर पब्लिश कर दिया जाएगा, तो हम लोग को वहाँ पर समझने में आसानी होगी। इस वजह से हम लोग यहाँ पर इस आर्टिकल को थोड़ा सा एक ओवरव्यू करेंगे, ठीक है। तो फ्रंट पेज पर भी ये आर्टिकल है, तो हम लोग को थोड़ा सा समझना जरूरी भी हो जाएगा। आर्टिकल के अंदर चर्चा की गई है कि जो राजस्थान का कैबिनेट है उसको अभी एक्सपेंड किया गया, मतलब इस कैबिनेट के अंदर जो लोग हैं उसको बढ़ा दिया गया है। अभी 15 मिनिस्टर्स ने यहाँ पर शपथ ली है और फिर उसके बाद कौन-कौन से मिनिस्टर्स हैं, क्या-क्या नाम है, उन सब चीज़ों के बारे में बताया गया, जो कि हम डिस्कस नहीं करेंगे, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है भी नहीं। लेकिन यहाँ पे अगर हम बात करें तो टोटल यहाँ पर 15 मिनिस्टर्स हैं जिन्होंने गहलोत सरकार के अंडर में ये एक तरीके से अभी, अ, शपथ ली है और उसके बाद ये जो मिनिस्टर्स का कैबिनेट है पूरा का पूरा इसको एक्सपेंड कर दिया गया है, अपनी लिमिट तक पहुंच चुका है। मैक्सिमम लिमिट इसकी जो है 30 है, तो यहाँ तक यहाँ पर इसको पहुँचा दिया गया। प्लस इसके अंदर अभी जितने भी जो 15 लोग आए इसमें से जो 11 है वो जो लेजिस्लेटर हैं जिस जिन्होंने शपथ ली है, प्लस उसके बाद जो 4 है वो है मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट। तो इन लोगों को मिलाकर यहाँ पर इस पूरे के पूरे कैबिनेट को कर दिया गया है एक्सपेंड। देखो जब से यहाँ पर गहलोत सरकार आई है तब से ये जो, अ, कैबिनेट रिशफल है ये पहली बार हुआ है, कैबिनेट के अंदर बदलाव पहली बार हुआ है, इस ऐसा एक्सपेंशन हम लोगों ने पहली बार देखा है, ठीक है।
गहलोत सरकार 2018 में आई थी, तब से अभी तक यहाँ पर ये पहली बार स्टेप उठाया गया है, ये बताया गया। देन उसके बाद यहाँ पर बहुत सारे लोगों का कहना है कि यहाँ पर ये एक पॉजिटिव स्टेप उठाया गया है, क्योंकि पहले क्या हो रहा था, यहाँ पर इस कैबिनेट के अंदर काफ़ी सारे फ्रैक्शन थे, काफ़ी सारे यहाँ पर भेदभाव देखने को मिल रहे थे। लेकिन अब क्या है, यहाँ पर इस कैबिनेट के अंदर लगभग तीन वेमेन हैं, चार दलित कम्युनिटी मेंबर्स हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर मिनिस्ट्री के अंदर लगभग 19 कैबिनेट मिनिस्टर्स हो चुके हैं, उसके बाद 10 मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट हैं। तो मतलब अब यहाँ पर कोई जो फैक्शनलिज्म था ना बेसिकली उसको कम कर दिया गया है, ये यहाँ पर बताया गया। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। बस इतना ही जानो। उसके बाद यहाँ पर कौन कौन बना है, क्या क्या बना है, जिनके नाम यहाँ पर मेंशन करे गए हैं और वो जो नाम वगैरह हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। बस आपने इतना समझ लिया, इतना काफ़ी है। अब आगे कोई आर्टिकल आएगा तो इसके बारे में हम लोग आराम से चीज़ों को क्लियर कर पाएंगे। अब आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, खासकर जीएस पेपर टू पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से। आपको मालूम होगा ये आर्टिकल पिछले तीन दिनों से लगातार चर्चा में है। हमारी सरकार ने जो फार्म बिल्स हैं, खासकर जो तीन फार्म बिल्स हैं, उनको अभी रिपील करने की अनाउंसमेंट कर दी है। मतलब सरकार उन फार्म बिल्स को वापस से लेने वाली है, ठीक है। और उसके लिए जो डेट है वो भी दे दी गई, चौबीस नवंबर तक यहाँ पर उन सारे फार्म बिल्स को, जो फार्म लॉज हैं बेसिकली, उनको रिपील कर दिया जाएगा, उनको वापस ले लिया जाएगा। अब ये सब चीज़ें देखने के बाद जैसे ही हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने यह डिसीजन लिया, उसके बाद जो संयुक्त किसान मोर्चा है इन्होंने यहाँ पर बोला है कि देखो अभी भी चीज़ें बहुत ज़्यादा पेंडिंग है, अभी भी सारा सोल्यूशन नहीं निकला है, ठीक है। तो इन्होंने संडे इवनिंग में काफ़ी कुछ लिखा है, एक लेटर लिखा है हमारे प्राइम मिनिस्टर को और वहाँ पे डिमांड करी है कि अभी भी देखो क्या करना है, आपने तीन फार्म लॉस को रिपील करने का अनाउंसमेंट किया है, इसका डिसीजन लिया है, इसका जो ये डिसीजन है इसको हम लोग जो फार्मर्स है वो वेलकम करते हैं, लेकिन दूसरी चीज़ अभी भी चीज़ें पेंडिंग है। सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे सरकार को क्या करना होगा, जो एमएसपी है उसको एक लीगल बैकिंग देनी होगी, एमएसपी को सपोर्ट देना पड़ेगा एक, एक तरीके से कि एमएसपी जो किसान भाई है उनके पास से कहीं ना जाए, इसको लेकर इंश्योरिटी देनी होगी, ठीक है। एमएसपी क्या है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, अभी इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। फिर एमएसपी के बाद यहाँ पर देखो जो भी फार्म लॉज आए थे, फार्म लॉज के साथ साथ क्या हुआ था, इलेक्ट्रिसिटी अमेंडमेंट बिल भी लाया गया था, तो इस बिल को भी वापस से विड्रॉ करने के लिए यहाँ पर फार्मर्स ने बोला है, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें और भी एक्स्ट्रा ऐड करी गई हैं, तो इसके बारे में आप लोग को ध्यान रखना है। फार्म बिल्स के अलावा यहाँ पर कुछ चीज़ें यहाँ पर बोली गई हैं, तो इनको भी यहाँ पर ध्यान में रखना है। उसके बाद इस लेटर के अंदर किसान भाइयों ने और भी चीज़ें यहाँ पर मेंशन करी हैं, खासकर संयुक्त किसान मोर्चा ने जो ये लेटर लिखा है इसमें और भी चीज़ें मेंशनड हैं। दूसरी चीज़ ये मेंशनड है कि देखो यहाँ पर गवर्नमेंट के ऊपर, सॉरी फार्मर्स के ऊपर काफ़ी सारी पेनल्टी लग सकती है, और वो किसके अंडर में लग सकती है, हमारे पास एक एक्ट है national capital region and adjoining areas act two twenty twenty one, मतलब ये एयर क्वालिटी मैनेजमेंट को लेकर चर्चा करता है। तो यहाँ पर जो भी पेनल्टी वगैरह लगाने का प्रोविजन है इस एक्ट के अंदर, उसको भी यहाँ पर रिमूव कर देना है, उसको भी हटा देना है, ठीक है, ये बताया गया। प्लस उसके बाद आपको मालूम होगा अभी जब फार्म लॉस चल रहे थे तो उसके दौरान काफ़ी सारा प्रोटेस्ट चल रहा था, तो अभी लखीमपुर खीरी के अंदर एक बहुत बड़ा वायलेंस हम लोग को देखने को मिला, ठीक है। वहाँ पर काफ़ी बड़ा इंसिडेंट क्रिएट हुआ, जो यूनियन मिनिस्टर हैं अजय मिश्रा, ठीक है। अब यहाँ पर बोला गया कि देखो यहाँ पे क्या किया गया था, जो लखीमपुर खीरी मर्डर केस हुआ था, मतलब कि यहाँ पर गाड़ी चढ़ा दी गई थी बहुत सारे फार्मर्स के ऊपर, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा था। तो जो एक तरीके से यहाँ पर क्या हुआ, इस पूरे इंसिडेंट का जो मास्टरमाइंड है उसको कौन है वो यहाँ पर अजय मिश्रा को बताया गया है। तो इनके खिलाफ स्टेप्स भी उठाने चाहिए, ऐसा यहाँ पर बोला गया है इस लेटर के अंदर। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में देनी है, ठीक है। उसके बाद फार्म लॉस के बारे में डिस्कशन किया गया। फार्म लॉस के बारे में मैं ऑलरेडी आपको परसों बता चुका हूँ, कल मैंने आप लोगों से पूछा था, आप लोग भी नीचे कॉमेंट सेक्शन में सारी चीज़ें मेरे को बता चुके हो, ठीक है। ये तीन फार्म लॉस है जिनको अभी रिपील करने की चर्चा की गई है, ठीक है। इसके बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन है वो मैं आप लोग को टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड करवा दूंगा। तो ये था छोटा सा आर्टिकल। हाँ देखो, फार्म लॉस तो हमने पढ़े थे अभी परसों ही, लेकिन उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ पढ़नी है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। इसको पढ़े हुए काफ़ी दिन हो चुके हैं, तो इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके रिगार्डिंग upsc पहले क्वेश्चन पूछ चुका है और अभी भी पॉसिबिलिटी है कि इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सके। Article GS paper three plus GS paper two दोनों के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। आ, सबसे पहली चीज़ तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता क्या है। देखो यहाँ पर एक मिनिमम प्राइस है किसी भी फसल का जो कि सरकार हमारे किसान भाइयों को दे रही है। हमारे फार्मर्स ने कोई क्रॉप का प्रोडक्शन किया है, कोई भी क्रॉप उगाई है, तो उसके बदले में यहाँ पर उनको सरकार जो है एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस देती है। मतलब कुछ भी हो इतना प्राइस तो मिलेगा मिलेगा, ठीक है, चाहे वो कैसी भी सिचुएशन चल रही हो, कोई कैसी भी इकोनॉमिक सिचुएशन चल रही हो हमारे कंट्री के अंदर, लेकिन इतना प्राइस यहाँ पर सरकार फार्मर्स को देगी ही देगी। तो इससे फार्मर्स को एक सपोर्ट मिल जाता है, प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो एक सिक्योरिटी सी मिल जाती है कि हाँ सरकार हम लोगों को हमारे क्रॉप्स का इतना अमाउंट देगी, जिसको हम लोग मिनिमम सपोर्ट प्राइस बोलते हैं, ठीक है। अब क्या है यहाँ पर जो ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस है ये अलग अलग क्रॉप्स के लिए, अलग अलग फसलों के लिए दिया जाता है, आप लोगों को मालूम होगा। और ये जो पूरा का पूरा सपोर्ट प्राइस का स्ट्रक्चर है, इसके बारे में रिकमेंडेशन किसने दिया था, तो इसके बारे में जो रिकमेंड करने वाली बॉडी है वो है commission for agriculture cost and price. इन्होंने रिकमेंड किया कि भाई जो एमएसपी है लगभग तेईस अलग अलग फसलों के लिए एमएसपी होनी चाहिए। मैं आपको बताऊंगा वो कौन कौन सी फसलें हैं। फिर उसके बाद क्या हुआ, जो commission for agriculture cost and price है, बेसिकली क्या है ये आखिर, तो ये एक ऑफिस है, अटैच्ड ऑफिस, जो कि ministry of agriculture farmers welfare के अंडर में आता है। इसको बनाया गया था 1965 के आसपास। एक एडवाइजरी बॉडी है जो कि यहाँ पर रिकमेंड करती है सरकार को कि सरकार को ये कर लेना चाहिए, लेकिन वो सरकार के ऊपर डिपेंडेंट है कि सरकार वो बात मानती है या नहीं मानती है, ठीक है। अब बात करते हैं कौन कौन से क्रॉप्स को लेकर ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाता है। सबसे पहले कुछ सीरियल्स है हमारे पास, सात सीरियल्स है जिसमें पैडी, वीट, बार्ले, जोअर, बाजरा, मेज़, रागी, ये सारी चीज़ें आती हैं। देन उसके बाद कुछ दालें हैं जहाँ पर ग्राम, अरहर, मूंग, उड़द, लेंटिल, ये कुछ दालें आती हैं। देन उसके बाद ऑयल सीड्स आते हैं हमारे पास, जैसे कि groundnut, rape seed, soybean, sunflower seed, सीस, उसके बाद सीसमम, सनफ्लावर सीड, वो मतलब और भी अलग अलग सीड्स यहाँ पर आप देख पाओगे, इनके अंदर भी एमएसपी दिया जाएगा। मतलब जब फार्मर्स इन चीज़ों का प्रोडक्शन करेंगे तो यहाँ पर सरकार इनको एमएसपी प्रोवाइड करवाएगी और उन एमएसपी की मदद से क्या होगा, सरकार इन सारे जो क्रॉप्स हैं इनको खरीदेगी, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ कमर्शियल क्रॉप्स भी हैं। कमर्शियल क्रॉप्स के अंदर आता है रॉ कॉटन, रॉ जूट और उसका कोपरा आता है, देन उसका शुगर केन भी आता है, ठीक है। तो ये आप लोग इसके बारे में एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया क्रॉप्स के बारे में। अब जब हम लोग क्रॉप्स के बारे में पढ़ते हैं ना, तो एक और चीज़ हमेशा ध्यान रखना, क्रॉप्स अलग अलग प्रकार की होती हैं, एक होती है राबी क्रॉप और उसके बाद खरीफ, देन उसके बाद जैद क्रॉप्स हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। और इनके रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा गया है। आप देख पाओगे जैसे रबी क्रॉप की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये अक्टूबर से लेकर दिसंबर के महीने के बीच में उगाई जाती है। देन उसके बाद इनकी जो फसल की कटाई होती है, जो हार्वेस्टिंग होती है, वो अप्रैल से जून के बीच में होती है। उसी प्रकार से कुछ खरीफ क्रॉप्स होती हैं जिनकी उगाई यहाँ पर जून से जुलाई के आसपास होती है। फिर कुछ जैद क्रॉप्स हो गई। जैद क्रॉप्स कब उगाई जाती हैं, यहाँ पर आप कह सकते हो ये मार्च से जुलाई के बीच में उगाई जाती हैं, जब रबी और खरीफ के बीच का जो डिफरेंस होता है उस बीच में यहाँ पर जैद क्रॉप्स को भी उगाया जाता है। अब फसलों के अंदर आती कौन कौन सी हैं, तो हम लोग जैसे कि wheat, barley, peas, gram, mustard हो गया, ये रबी क्रॉप के अंदर आता है। देन उसके बाद राइस, मेज, जोवर, बाजरा, तूर, मूंग, उड़द, कॉटन, जूट, ग्राउंडनट, सोयाबीन, ये सब खरीफ क्रॉप के अंदर आता है। देन उसके बाद जो सीजनल फ्रूट्स हो गए, वेजिटेबल्स, फॉडर क्रॉप्स, ये सब जैद क्रॉप के अंदर आता है। फिर मैंने यहाँ पर सारे स्टेट्स भी मेंशन कर दिए कि कौन कौन से स्टेट्स के अंदर ज़्यादातर यहाँ पर ये रबी क्रॉप्स उगाई जाती हैं। तो इसका ये जो डेटा है अपने पास स्टोर करके रखना, इसको एक बार रिवाइज कर लेना। ये पिक्चर मैंने बहुत पहले आपको सेंड कर दिया था टेलीग्राम पर, तो आप लोग इसके बारे में ज़रूर पढ़ते रहना, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखो यूपीएससी ने साल 2008 में इन क्रॉप्स के रिगार्डिंग एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछा था। इन्होंने यहाँ पर कुछ नाम दिए गए, जैसे इन्होंने बोला कुछ क्रॉप्स के नाम दिए गए, जैसे कि A cotton, B groundnut, C rice और डी वीट। चार कॉटन के चार क्रॉप्स के नाम दिए गए और फिर उसका इन्होंने क्वेश्चन पूछा इन सब क्रॉप्स में से कौन कौन सी क्रॉप्स खरीफ क्रॉप्स हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। देखो अभी मैंने आप लोग को बताया है, अगर आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा रिमेंबर कर पा रहे हो तो इसका आंसर आप यहीं पर देख पाओगे, ठीक है, कि कौन कौन सी यहाँ पर क्रॉप्स खरीफ क्रॉप्स के अंडर में आती हैं। फिर नीचे ऑप्शन दिए गए ए वन एंड टू थ्री हो गया, या फिर बी टू एंड थ्री हो गया, या फिर C one two and three हो गया, या फिर D two three and four हो गया। तो कौन कौन सी क्रॉप्स हैं जो कि खरीफ क्रॉप्स के अंडर में आती हैं, इसका आंसर अच्छा हुआ मैंने नहीं प्रोवाइड करवाया कि क्योंकि आप लोग बताओगे, अभी हम लोगों ने इसके बारे में तुरंत ही डिस्कशन किया है, ठीक है, तो इसके बारे में ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर। एक छोटा सा आर्टिकल है, लेकिन अगेन एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। देखो यहाँ पर क्या चर्चा की गई है। अभी हमने डिस्कशन किया कि जो फार्म लॉज हैं बेसिकली उनको रिपील करने की चर्चा कर दी है सरकार ने और उनको वापस से ले लिया जाएगा। लेकिन जब सरकार ने अनाउंसमेंट किया कि फार्म लॉज को वापस से लिया जाएगा, उसके बाद से कंट्री के अंदर और भी बहुत सारी चीज़ों की मांग उठ रही है, जैसे कि एंटी सी ए प्रोटेस्ट भी वापस से उठता हुआ नजर आएगा। प्लस जर्नलिस्ट ने और भी बहुत सारी चीज़ों की मांग की है। जर्नलिस्ट ने यहाँ पर ट्वीट किया है कि आप कह सकते हो कि मांग नहीं की है, जर्नलिस्ट ने बहुत सारे ट्वीट भी किया है कि आर्टिकल 370 भी क्या आने वाले टाइम पर इसके रिगार्डिंग भी डिसीजन चेंज हो सकता है क्या। तो ऐसे ऐसे बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे आर्टिकल्स लगातार पब्लिश हो रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या हुआ, यहाँ पर आप देख पाओगे जो एंटी सी ए प्रोटेस्ट है वो भी बढ़ता हुआ नजर आएगा। सी ए क्या है, तो वह सिटीजन सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, ठीक है, मतलब अमेंडमेंट एक्ट है बेसिकली। तो यहाँ पर क्या हुआ था, इस एक्ट जब यह लाया गया था तो कितना ज़्यादा बवाल हुआ था, कितना ज़्यादा प्रोटेस्ट हुआ था, ये आप लोगों को मालूम होगा, है ना। तो यहाँ पर इसी अमेंडमेंट एक्ट के अंडर में, मतलब कि इसके अगेंस्ट में एंटी सी ए प्रोटेस्ट भी लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि अब डिमांड की जा रही है कि जिस प्रकार से फार्म लॉस को वापस से लिया गया है उसी प्रकार से इस एक्ट को भी वापस से ले लिया जाए। तो जो प्रोटेस्ट है वो वापस से उठते हुए नजर आ रहे हैं, ये हमारे पास आर्टिकल आया है।
देन उसके बाद क्वेश्चन यह है कि सर यहाँ पर ये सी ए ए आखिरकार क्या है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट क्या है। तो यहीं पर आर्टिकल के अंदर छोटी सी चीज़ मेंशन करी गई है। देखो सी ए ए के अंदर मांग ये थी कि हम लोग क्या कर सकें, सिटीजनशिप देंगे। अब ये तो अच्छी बात है, सिटीजनशिप किनको देंगे, नॉन मुस्लिम्स को, ठीक है। नॉन मुस्लिम्स जो कि कहाँ कहाँ से आए हैं, तीन कंट्री से, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान, ठीक है। इन कंट्री से कोई यहाँ पर आया है भारत के अंदर, जिन्होंने यहाँ पर शरण लिए भारत के अंदर, ऐसा रेफ्यूजी आए तो उनको सिटीजनशिप देने की चर्चा की गई थी। लेकिन सिटीजनशिप दी जाएगी किनको, सिर्फ और सिर्फ नॉन मुस्लिम्स को। तो ये यहाँ पर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के प्रोविजन है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो भी नॉन मुस्लिम्स होंगे जिन्होंने भारत के अंदर शरण ली है, कब तक, 2014 तक, इंडिया टिल 2014 तक यहाँ पर जब तक उन्होंने रेफ्यूज एक तरीके से टेकन किया है तब तक यहाँ पर आप कह सकते हो क्या होगा, उन्हीं लोगों को एक तरीके से ये सिटीजनशिप देने की बातचीत की गई है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, जैसे यहाँ पर एन टी सी ए ये एक तरीके, तरीके से प्रोटेस्ट वगैरह काफ़ी तेज़ी से बढ़ चुके थे जब हमने यहाँ पर इस बिल को आगे लेकर आए थे, और दिसंबर 2019 के अंदर तो काफ़ी सारे बवाल हम लोग को देखने को मिले था सी ए ए के रिगार्डिंग, ये आप लोग को मालूम होगा, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग मैंने एक छोटी सी और इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया, ताकि आप लोग यहाँ पर इसको देख सकते हो। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 के अंदर इसको पास किया था हमारी पार्लियामेंट के थ्रू, लगभग यहाँ पर आप कह सकते हो 11 दिसंबर 2019 के आसपास की बात है। फिर क्या हुआ यहाँ पर, एक तरीके से आप देख सकते हो कि मैंने बोला है सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, ये एक अमेंडमेंट है, ये एक संशोधन है, इससे पहले मतलब एक्ट आया हुआ है बिल्कुल। तो सिटीजनशिप एक्ट 1955 था, इसी के अंदर अमेंडमेंट किया गया था। तो अमेंडमेंट क्या हुआ था मैंने आप लोग को बता दिया कि जो भी कम्युनिटीज़ पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से भारत के अंदर आ चुकी हैं एज अ रेफ्यूजी, कब, दिसंबर 2014 से पहले पहले, ठीक है, उनको हम लोग सिटीजनशिप देंगे, लेकिन नॉन मुस्लिम्स मेंबर्स को यहाँ पर सिटीजनशिप दिया जाएगा, ये यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है सी ए ए के बारे में, और आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो चुका है कि क्या आखिरकार चल रहा है हमारे देश भर में। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल पर। नाउ अगला आर्टिकल एक और बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या चर्चा की गई है, और प्लस उसके बाद एनिमल मैन कॉन्फ्लिक्ट का भी एक टॉपिक आता है हमारे सिलेबस के अंदर, वहाँ के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। अभी क्या हुआ, uh, जो एक तरीके से महाराष्ट्र सरकार है, इन्होंने पंद्रह लाख रुपए का कंपनसेशन दिया है एक व्यक्ति को, ठीक है। अब ये कंपनसेशन क्यों दिया गया, क्योंकि यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक गार्ड थी, एक फॉरेस्ट गार्ड थी, जिनको, जिनकी डेथ हो चुकी है, जिनको एक टाइग्रेस के थ्रू मार दिया गया, ठीक है, एक शेरनी के थ्रू यहाँ पर मार दिया गया, मतलब टाइगर बेसिकली यहाँ पर टाइगर का जो फीमेल है उन्होंने यहाँ पर मार दिया। तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को देखने को मिली हैं। ये कहाँ पर हुआ है, तो ये हुआ है तडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व के पास। तो ये आपको देखना है, ये टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, ये चांदपुर डिस्ट्रिक्ट पर है। ये चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट कहाँ पर है, यह है महाराष्ट्र के अंदर। ये सारा इंसिडेंट वहीं पर देखने को मिला है, ठीक है। तो क्या हुआ, अब यहाँ पर इनके जो हस्बैंड है उनको पंद्रह लाख रुपए का एक्स ग्रेशिया अमाउंट या कंपनसेशन भी दिया गया है इनकी फैमिली को, प्लस यहाँ पर जो इनके हस्बैंड है उनको यहाँ पर एक गवर्नमेंट जॉब भी दी है इसी स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के अंदर। तो इसके बारे में आप, आप लोग एक आइडिया छोटा सा रख सकते हो। लेकिन अब आप कहोगे इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट क्या है? इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर एक टाइगर रिजर्व के बारे में चर्चा की गई है, वो है ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व। इसके बारे में ज़रूर यहाँ पर अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि जो भी टाइगर रिजर्व्स होते हैं न्यूज़ में चर्चा में होते हैं उनको मैं हमेशा बताता हूँ, क्योंकि हमने देखे हैं, मैंने आपको काफ़ी सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करके बताए भी हैं, क्योंकि डायरेक्टली कैसे पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, ये टाइगर रिजर्व कहाँ पर है, ठीक है। इस प्रकार के डायरेक्टली भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से डायरेक्टली इंपॉर्टेंट होने वाला है ये। ताडोबा टाइगर रिजर्व के बारे में अगर हम बात करें तो ये एक तरीके से लोकेटेड है चंद्रपुर डिस्ट्रिक्ट, कहाँ पर? महाराष्ट्र के अंदर। तो डायरेक्टली आप लोग ध्यान रखना, महाराष्ट्र के अंदर लोकेटेड है। महाराष्ट्र का ये ओल्डेस्ट और लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, बहुत पुराना ये नेशनल पार्क ये देखने को मिलेगा। और इंडिया का जो 50, इंडिया का 50 प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व का हमने प्रोजेक्ट चलाया था, ठीक है, उसी के अंदर मतलब उस प्रोजेक्ट का भी ये पार्ट आपको देखने को मिलेगा, जो ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व है, ठीक है, इसको बनाया गया था, ए, मतलब इसको एस्टेब्लिश किया गया as a second tiger reserve, मतलब महाराष्ट्र के अंदर ये दूसरा टाइगर रिजर्व बनाया गया था। और कब बनाया गया था? नाइनटीन थर्टी, नाइनटीन नाइनटी थ्री से लेकर 1994 के आसपास। और मैंने जैसा, जैसा बताया महाराष्ट्र के अंदर ये दूसरा टाइगर रिजर्व था, इससे पहले पहला टाइगर रिजर्व भी आया होगा बिल्कुल। जो पहला वाला टाइगर रिजर्व था उसको महाराष्ट्र के अंदर बनाया गया था, जिसका नाम है मेलघाट टाइगर रिजर्व, 1973 से लेकर 74 के आसपास की बात है, ठीक है। ये आप लोग इसके बारे में एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो, एक इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ये आर्टिकल। और प्लस यहाँ पर बहुत सारे टाइगर्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर ये पूरा कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ है। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल के ऊपर। उसके बाद इसी के नीचे एक आर्टिकल है जहां पर चर्चा की गई है, एक स्टडी पब्लिश हुई है और उस स्टडी ने बताया कि कोरोना वायरस की वजह से जो लंबे समय से स्कूल बंद हैं, इससे क्या हुआ है, जेंडर इक्वालिटी का जो थ्रेट है, ये जो खतरा है, ये थोड़ा सा और बढ़ता हुआ नजर आया है। जेंडर इक्वालिटी आप समझ गए होंगे कि वेमेन, मैन या फिर आप कह सकते हो जो बच्चा है वो गर्ल हो गया है, बॉय हो गया, इनके बीच में काफ़ी हद तक डिस्क्रिमिनेशन हो चुका है, ठीक है, ये हम लोग देख पा रहे हैं। और जेंडर इक्वालिटी का कॉन्सेप्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है इस कोरोना वायरस के दौरान। हमने देखा जो एजुकेशन है ये डिसरप्ट हुआ क्योंकि बहुत लंबे समय से स्कूल बंद रहे, ये इंडिया में ही नहीं बंद रहे, दुनिया भर में स्कूल बंद रहे। इससे क्या हुआ, बच्चों का जो लर्निंग लॉस है ये तो काफ़ी हद तक देखने को मिला मिला है, लेकिन इसके साथ एक और प्रॉब्लम निकल कर आ चुकी है, वो है जेंडर इक्वालिटी की। ये यहाँ पर स्टडी आई है किसके थ्रू, यूनेस्को के थ्रू आई है, तो बहुत इंपॉर्टेंट स्टडी है, इसके बारे में ध्यान रखना है। और इस स्टडी का टाइटल क्या है, टाइटल है when school shut gender impact of COVID nineteen school closure. ये यहाँ पर इसका एक तरीके से टाइटल दिया गया। और यहाँ पर इन्होंने बोला कि जो गर्ल्स और बॉयज़ हैं, ठीक है, इन दोनों के बीच में यहाँ पर क्या हुआ है, एक तरीके से जो एक आप कह सकते हो कि डिस्क्रिमिनेशन है, ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। लेकिन अगर हम बात करें लगभग क्या हुआ इस पैंडेमिक के पीक के टाइम पर, जब पैंडेमिक सबसे ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा था, तो 1.6 बिलियन जो स्टूडेंट्स हैं 190 कंट्री के अंदर, ये एक तरीके से काफ़ी बुरी तरीके से सफ़र कर रहे थे स्कूल बंद होने की वजह से। आज के टाइम पर भी बहुत सारी जगह पर सफ़र कर रहे हैं बच्चे और इनकी जो लर्निंग लॉस है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है, ये हम लोगों ने देखा है। देन उसके बाद यहाँ पर कुछ एविडेंसेस निकल कर आए हैं 90 कंट्रीज से, 90 कंट्रीज़ के जो ये एविडेंसेस हैं ये बहुत डिटेल में कलेक्ट करे गए, लोकल कम्युनिटीज़ के साथ यहाँ पर बातचीत करी गई। देन उसके बाद रिपोर्ट ये बताती है कि हाँ, जेंडर के बीच में डेफिनेटली जो ये डिस्क्रिमिनेशन ये बढ़ा है, जो भेदभाव है खासकर ये इंक्रीज होता हुआ नजर आया है। अगर हम बात करें, ठीक है, तो क्या होगा, हम लोग पुअरर कॉन्टेक्स्ट में देखें, मतलब जो बहुत सारे लो इनकम फैमिलीज हो गए, गरीब परिवार के लोग हो गए, अगर इनकी बात करें तो क्या हुआ, इन्होंने जो गर्ल्स पढ़ रही थी स्कूल के अंदर, इनको वहाँ से स्कूल से ड्रॉप आउट करवाया, स्कूल से निकाला। स्कूल से निकालने के बाद जो घर के कुछ काम होते हैं, कोर्स होते हैं, वहाँ पर उनको लगाया, घर के काम के अंदर यहाँ पर वो बिजी कर दिया गया गर्ल्स को। अगर हम बात करें बॉयज़ को, तो बॉयज़ का जो पार्टिसिपेशन है वो भी काफ़ी हद तक लिमिटेड हो चुका है लो इनकम वाले एरियाज़ के अंदर। मतलब जो गरीब परिवार है उन्होंने बॉयज़ को भी एक तरीके से काफ़ी हद तक क्या किया है, उन्होंने भी स्कूल से निकाला है। प्लस क्या हुआ है, फिर उसके बाद इनको कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ के अंदर शामिल कर दिया, कुछ जो एक तरीके से लेबरिंग वगैरह कैटेगरी वगैरह में डाल दिया है। इससे भी काफ़ी हद तक प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हुई नजर आई हैं, ठीक है। तो गर्ल्स ने तो काफ़ी हद तक डिफिकल्टीज फेस करी हैं इस पूरे के पूरे एरा के अंदर। और एक सबसे बड़ी डिफिकल्टी निकल कर आई है डिजिटल, डिजिटल स्किल्स। अगर आप लोग देखें तो यहाँ पर एक सेक्शन आता है अमीर परिवार का और एक सेक्शन आता है पुअर सेक्शन का, दोनों के बीच में काफ़ी बड़ा डिफरेंस है। अब क्या हुआ, कोविड नाइन्टीन के टाइम पर सब कुछ डिजिटलाइज हुआ, तो फिर क्या हुआ, एक परिवार को हम लोग को, एक, एक हमने देखा कि एक परिवार ने सब चीज़ें अफोर्ड कर ली हैं, ठीक है। जो अमीर है उसने सब चीज़ें अफोर्ड करी, इंटरनेट से लेकर स्मार्टफोन से लेकर हर चीज़ अफोर्ड करी। लेकिन एक गरीब परिवार वाला बच्चा है जिसने यहाँ पर जैसे तैसे करके एक स्मार्टफोन अफोर्ड किया है, लेकिन उसके बाद भी वो जिस एरिया में रह रहा है वहाँ पर भी परफेक्टली नेटवर्क नहीं आ रहा है। तो इस प्रकार की यहाँ पर चीज़ें देखने को मिली हैं। तो ये यहाँ पर रिपोर्ट बताती है। आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हुई हैं। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट एक और स्टडी कंडक्ट हुई है और इस स्टडी ने पब्लिश किया है कि जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है अर्बन पुअर के लिए वो एक तरीके से कम हो चुकी है। यानी कि आप कह सकते हो शहर के अंदर बहुत सारे गरीब लोग देखने को मिलेंगे, ठीक है। शहर के अंदर आपको हर कैटेगरी का इंसान देखने को मिलेगा, लेकिन बहुत सारे पुअर सेक्शन के लोग भी देखने को मिलते हैं। तो उसके उनके अंदर क्या हुआ है कि जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो काफ़ी हद तक कम हुई है, ठीक है। ऐसा यहाँ पे बताया गया क्योंकि उनको हर चीज़ का सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है बेसिकली, ये हम लोग देख पाएंगे। तो जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है अगर हम बात करें पुअरेस्ट लोगों के अंदर वो कम हो चुकी है, लगभग, अ, 9.1 ईयर्स की मन, मतलब नाइन, नौ साल से कम हुई है मैन के अंदर और 6 साल से कम हुई है विमेन के अंदर। मतलब ये इतना कम साल जीने वाले हैं। तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी हम लोगों को कम होती हुई नजर आ रही है। इसको देखते हुए हम लोगों ने कुछ पास्ट डेटा भी यहाँ पर, अ, एनालाइज किया है। और ये जो पूरा का पूरा स्टडी है ये किसने रिलीज़ की है, तो ये अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी ने रिलीज़ की है। इन्होंने कोलेब्रेशन किया लगभग बलक अलग अलग एनजीओ से, 17 रीजनल एनजीओ के साथ कोलेब्रेशन करने के बाद ये स्टडी पब्लिश करी है। तो मतलब स्टडी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, काफ़ी वाइड एरिया को हिट करती है। उसके बाद जो ये रिपोर्ट है इसने बताया कि जो हेल्थ केयर इक्विटी है अर्बन इंडिया के अंदर, देखो इसकी वजह से भी बहुत सारी इनइक्वालिटीज़ देखने को मिलेंगी। शहर के अंदर अच्छे से आप देख पाओगे हेल्थ केयर इक्वालिटीज़ देखने को नहीं मिलेंगे। आज के टाइम पर ना बहुत सारे शहर के अंदर प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर्स हैं ही नहीं, जो बहुत सारे हैं जहां पर काफ़ी हद तक जो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ है वो एक्सपेंसिव भी देखने को मिलेगी, काफ़ी कुछ यहाँ पर पैसा देना पड़ता है, देन उसके बाद यहाँ पर हेल्थ फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे जो इंडिया की पॉपुलेशन है आज के टाइम पर जो शहर वाले एरिया में रह रही है, ठीक है, इनके अंदर हम लोगों ने देखा है कि काफ़ी हद तक इन्होंने प्रॉब्लम्स फेस करी है, खासकर जो इनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो जीने के एक तरीके से एक्सपेक्टेंसी रेट होता है वो भी काफ़ी हद तक कम हो चुका है, ठीक है, ये भी देखने को मिला। देन उसके बाद इस स्टडी ने क्या ड्रॉ किया है, इस स्टडी ने बताया है कि काफ़ी सारा जो डेटा है ये कलेक्ट किया गया है अलग अलग एरियाज से। देख पाओगे आप मुंबई, बेंगलुरु, सूरत, लखनऊ, गुवाहाटी, रांची, दिल्ली, इन सभी एरिया से यहाँ पर इस डेटा को लिया गया है और डेटा को अच्छे से एनालाइज किया गया है।
इसके अंदर जो एनालिसिस है वो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का भी डाला गया है, सेंसस का और भी बहुत सारी चीज़ों का डेटा लिया गया है। इसी वजह से कह रहा हूँ जो स्टडी है वो इंपॉर्टेंट है, जेन्युइन स्टडी हम लोग को देखने को मिलेगी। उसके बाद इस रिपोर्ट के अलावा यहाँ पर आप देख पाओगे और भी जो पुअर सेक्शन वाले लोग हैं इनके ऊपर डिजीज़ का बर्डन भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। मतलब बीमारी से भी काफ़ी हद तक लोग पीड़ित हैं, खासकर जो पुअर सेक्शन वाले आप देख पाओगे इनके ऊपर भी यहाँ पर काफ़ी हद तक अफेक्ट पड़ता है इस इन चीज़ों का, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है कि इनको जो हेल्थ केयर है वो अच्छे से प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है, ये भी हम लोग देख पाते हैं। अब इनकी इन सब चीज़ों के रिगार्डिंग एक स्टेप्स उठाने की ज़रूरत है। स्टेप क्या, स्टेप्स बहुत सारे उठाने की ज़रूरत है जिससे हम लोग यहाँ पर पुअर सेक्शन के लिए काफ़ी कुछ कर सकते हैं, खासकर अर्बन एरिया अर्बन एरियाज़ के अंदर, ठीक है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। सबसे पहला स्टेप हमें उठाना होगा स्ट्रेंथनिंग हेल्थ केयर, यानी कि जो हमारा हेल्थ केयर सिस्टम है उसको सबसे पहली बार मजबूत करना पड़ेगा। काफ़ी सारी चीज़ें अफोर्डेबल बनानी पड़ेंगी हम लोग को हेल्थ केयर सेक्टर के अंदर, ताकि जो पुअर पीपल हैं वो आराम से चीज़ों को अफोर्ड करके अपनी हेल्थ केयर को इंप्रूव कर सकें और आने वाले टाइम पर ये जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी का रेट है हम लोग उसको बढ़ा सकें, ठीक है। ये आप लोग को ध्यान रखना है। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। उसके बाद ये मैप दिया गया कि कहाँ कहाँ पर आज के टाइम पर जो प्राइमरी हेल्थ केयर्स है उनकी कमी पड़ी हुई है, कहाँ कहाँ पर आपको प्राइमरी हेल्थ केयर्स नॉर्मल देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो जो रेड वाले एरियाज आप देख पा रहे होंगे, ज़्यादातर रेड वाले एरियाज है जहाँ पर एक तरीके से आप देख पाओगे कहीं पर 80% से शॉर्टफॉल है, कहीं पर 60% से शॉर्टफॉल है, मतलब कि यहाँ पर प्राइमरी हेल्थ केयर्स काफ़ी सारे कम होते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग एक आइडिया रख सकते हो। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल के ऊपर। नेक्स्ट आर्टिकल आता है, एक और ज़बरदस्त आर्टिकल आता है। यहाँ पर क्या हुआ है कि जो आईएनएस विशाखापत्तनम जो डिस्ट्रॉयर है, एक तरीके से ये स्टील्थ गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, इस जहाज़ को कमीशन कर दिया गया है नेवी को। अब ये जहाज़ हमारे नेवल स्टाफ को मिल चुका है, तो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ पर ये जो आईएनएस विशाखापत्तनम है इसको हमने प्रोजेक्ट 15 बी के क्लास में बनाया हुआ है। ये आप लोग को मालूम होगा, मैंने अभी हाल ही में प्रोजेक्ट 15 बी, प्रोजेक्ट 75 सबको डिस्कस किया था डिटेल में, सारे नोट्स टेलीग्राम पर पड़े हुए हैं, वो भी आप देख सकते हो। तो कोई बात नहीं, फिर से बताऊंगा प्रोजेक्ट 15 बी के बारे में हम लोग यहाँ पर फिर से डिस्कशन करेंगे। तो अभी क्या हुआ है, इसी प्रोजेक्ट के अंडर में आईएनएस विशाखापत्तनम को बनाया गया था। नाउ अब इस जहाज को दे दिया गया है हमारे नेवी को, कमीशन कर दिया गया है, तो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट ये अचीवमेंट देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग इस प्रोजेक्ट 15 बी के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। Article GS paper three defence technology के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होगा। चर्चा में क्यों है तो मैंने आपको बता दिया कि रिसेंटली क्या हुआ है, जो पहला जहाज़ है, ठीक है, प्रोजेक्ट 15 बी के अंदर बेसिकली जो ये प्रोजेक्ट 15 बी है इसके अंदर हम लोगों ने चार जहाज़ बनाने के बारे में चर्चा की है। चार जहाज़ में से एक हमारा आईएनएस विशाखापत्तनम भी है। तो ये जो आईएनएस विशाखापत्तनम है इसको एक और नाम से जाना जाता है, वो नाम है Y one two seven zero four. अब ये इस जहाज़ को डिलीवर कर दिया गया है नेवी के तरफ, नेवी के थ्रू यहाँ पर अब कमीशन कर दिया गया है, ठीक है। इस शिप को बनाया गया भारत के थ्रू और भारत ने इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो मटीरियल है वो इंडियन मटीरियल का इस्तेमाल किया गया है और इंडिजीनियस, जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे कंट्री का खुद का स्टील इस्तेमाल हुआ है और एक ऐसा स्टील है जो कि सबसे ज़्यादा अच्छा स्टील आपको देखने को मिलेगा जिसका नाम है D M R two forty nine A. Okay, then उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया आईएनएस विशाखापत्तनम के बारे में, तो यहाँ पर ये एक तरीके से एक डिस्ट्रॉयर जहाज़ देखने को मिलेगा, जो एक तरीके से लड़ाई वगैरह चल रही है, एक वॉरशिप देखने को मिलेगा जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से परफॉर्म करने वाला है। इसके ऊपर बहुत सारे वेपन्स वगैरह लगाए गए हैं, इनफैक्ट स्टील्थ नाम लगाया गया है। स्टील्थ का नाम का मतलब ये है कि रडार की पकड़ में ये आएगा भी नहीं, तो अपने आप में इंपॉर्टेंट है। तो इंडिया का जो डिस्ट्रॉयर कंस्ट्रक्शन प्रोग्राम है, अगर हम इसकी बात करें तो इंडिया ने बहुत सारे इस प्रकार के वॉरशिप्स को डेवलप कर लिया है, ठीक है। इसके बारे में आपको आइडिया रखना है। इन सारे वॉरशिप्स को डेवलप किया गया है प्रोजेक्ट फिफ्टीन फाइव, प्रोजेक्ट 15 के अंदर, तो इसके बारे में आइडिया रखना है। देन उसके बाद हाल ही में यहाँ पर विशाखापत्तनम क्लास का जो शिप है इसको अभी हम लोगों ने यहाँ पर नेवी को डिलीवर कर दिया। अब मैंने, मैंने जैसा बताया था इस प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी के अंदर हम लोगों ने चार शिप्स के ऊपर काम कर रहे हैं और चार शिप्स यहाँ पर बेसिकली इसमें से कुछ तैयार हो चुके हैं। मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से तैयार हो चुके हैं, कौन कौन से यहाँ पर ऑलरेडी कमीशन कर दिए गए हैं। देखो, एक तो विशाखापत्तनम हो गया जो कि अभी डिलीवर करा गया। उसके बाद जो दूसरा शिप है उसका नाम है मुर्मुगांव, ठीक है, इसको लॉन्च कर दिया गया था 2016 के अंदर ही। जो तीसरा शिप है उसका नाम है इम्फाल, इसको 2019 में लॉन्च कर दिया गया था। चौथा शिप है सूरत, इसको लॉन्च कर दिया गया, इसको लॉन्च करने वाले हम लोग 2022 के अंदर। तो ये कुछ चीज़ें हैं, आई होप आपको ये क्लियर हो चुकी हैं। प्लस ये हमने देखा जो भी शिप बनाए जा रहे हैं प्रोजेक्ट फिफ्टीन बी के अंदर, इनके आप में जो एक तरीके से फीचर है वो बहुत ज़्यादा बेहतर है। जैसे मैंने बताया गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, एक तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो ये डिस्ट्रॉय करने में मदद करेगा। प्लस उसके बाद यहाँ पर इसके जो फीचर्स हैं इसके अंदर हमने बहुत सारे weapons, sensor package, stealth feature भी लगा रखा है। देन उसके बाद यहाँ पर हमने इतनी अच्छे तरीके से इसको डेवलप कर रखा है कि इन शिप्स के ऊपर ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल्स को भी इक्विप किया गया है। अब ब्रह्मोस मिसाइल जो कि भारत ने रशिया के साथ मिलकर बनाया गया है। बाय द वे ब्रह्मोस ये जो नाम है ये कहाँ से निकल कर आया है नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताना, मैंने आप लोगों को पढ़ाया इसके बारे में, ठीक है। अब जो ये ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल आपको देखने को मिलेगा, इसी से इक्विप किया गया है यहाँ पर इन जहाज़ों को। प्लस उसके बाद और भी बहुत सारी मिसाइल्स यहाँ पर लगाई गई हैं जिनका नाम है सरफेस टू एयर मिसाइल, मतलब सतह से हवा में छोड़ने वाली मिसाइल्स आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर ये एंटी सबमरीन भी है, मतलब सबमरीन के ऊपर भी अटैक कर सकता है। तो हर तरफ से यहाँ पर इस जहाज़ को काफ़ी बेहतरीन बनाने की कोशिश की है, तो इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। अब इसका रोल क्या होगा, रोल यही होगा कि जो हमारी नेवी है उसकी जो पोटेंशियल है उसको और ज़्यादा बढ़ा देगा, उसकी जो पावर है उसको और ज़्यादा इंक्रीज करता हुआ ये नजर आएगा। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट आर्टिकल पर। तो यहाँ पर एक आर्टिकल में चर्चा की गई है posit sorry post Covid positive change in police attitude towards public. मतलब कि क्या हुआ है, कोरोना वायरस के बाद में हम लोगों ने ये देखा है कि जो पुलिस का एटीट्यूड है पब्लिक की तरफ वो काफ़ी हद तक पॉजिटिवली बदला है, ऐसा हम लोगों ने ये चीज़ें देखी हैं और ये स्टेटमेंट हमारे प्राइम मिनिस्टर के थ्रू दिया गया। आपको मालूम होगा तीन दिन का कॉन्फ्रेंस चल, चल रहा है जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने काफ़ी कुछ डिस्कशन किया है डीजीपीज़ के साथ मिलकर। बहुत सारे डीजीपीज़ हैं जिनके साथ मिलकर चर्चा की जा रही है। मैंने आपको कल भी इस आर्टिकल के बारे में बताया था जहां पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने चर्चा करी है कि जो अलग-अलग राज्य के डीजीपी हैं इनके साथ यहाँ पर बोला है कि हम लोग मिलकर साइबर क्राइम जो है बेसिकली उसको रोकने के ऊपर काम करेंगे, टेररिज्म जो आतंकवाद है इसको रोकने के ऊपर काम करेंगे।
जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है इसको रोकने के ऊपर काम करेंगे, मतलब नक्सलवाद को रोकने के ऊपर काम करेंगे, जो ड्रग्स की तस्करी देखने को मिलती है उसको रोकने का काम करेंगे। कल ही मैंने आप लोगों को यहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई थी। उन्हीं चीज़ों को देखते हुए यहाँ पर ये जो पूरा कॉन्फ्रेंस है इसको तीन दिन तक चलाया गया और जो ये कॉन्फ्रेंस है इसका उद्घाटन किया गया था हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह जी के थ्रू उन्नीस नवंबर को। और आज के टाइम पर आप देख पाओगे बहुत सारे और भी यहाँ पर मिनिस्टर्स हैं जिनको यहाँ पर देखने को मिला है, इस कॉन्फ्रेंस के अंदर देखने को मिले हैं। प्लस यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बोला आज के टाइम पर जो पुलिस ऑफिसर्स है उन्होंने एक विश्वास को गेन किया है, एक ट्रस्ट को यहाँ पर एक तरीके से कमाया है। क्योंकि पहले क्या होता था, पहले ऐसा नहीं होता था। पहले यहाँ पर जो बहुत बड़े बड़े इशूज़ हुआ करते थे वहाँ पर हम लोग फोर्स का इस्तेमाल करते थे और क्या करते थे हम लोग ज़बरदस्ती, मतलब ज़बरदस्ती से यहाँ पर एक तरीके से चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश करते थे। लेकिन आज के टाइम पर जो पुलिस का रुतबा है वो प्रोफेशनली चेंज हो चुका है। हम लोगों ने काफ़ी कुछ अच्छी तरीके से अर्न किया है, खासकर पुलिस पर्सनल ने। इन्होंने यहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये चीज़ें मैंशन करी हैं। देन उसके बाद प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पर बोला कि आज के टाइम पर हम लोग देख पा रहे हैं कि हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोगों ने एक हाई पावर पुलिस को भी कॉन्स्टिट्यूट कर रखा है। हम लोग टेक्नोलॉजी के ऊपर भी काम कर रहे हैं और टेक्नोलॉजी के बेसिस पर हम लोग जो है पुलिस के अंदर काफ़ी सारे बदलाव भी करेंगे आने वाले टाइम पर, ये चीज़ हम लोग देख पाएंगे। तो इस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये सारी चर्चा की गई है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया था लगभग सिक्सटी टू डी जी पी ने और बहुत सारे आई जी पीज़ भी थे, प्लस और भी बहुत सारे ऑफिसर्स थे जिन्होंने यहाँ पर इसको वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भी यहाँ पर अटेंड किया है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं। उसके बाद यहाँ पे बोला गया कि देखो क्या होगा आने वाले टाइम पर, हम लोग पूरी फोकस कर रहे हैं कि हम लोग क्या कर सकें, टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस लेकर आ सकें ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा से ज़्यादा पर सॉल्यूशंस हम लोग पुलिस पर्सनल के लिए लेकर आ सकें ताकि पुलिस की जो एक्टिविटीज़ है वो और भी ज़्यादा बेहतर होती हुई नजर आए। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल की तरफ। तो उसके बाद यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स मतलब पॉलिटिक्स से भरे हुए हैं, तो ये हमारे लिए कुछ खास नहीं है, इनको आप लोग प्रॉपरली स्किप कर सकते हो। डायरेक्टली आएंगे पेज नंबर 11 के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहला आर्टिकल आपको मालूम होगा अभी हाल ही में जो सूडान है, सूडान के अंदर मिलिट्री को आया था, मिलिट्री ने तख्ता पलट कर दिया था, लेकिन अब वापस से सूडान के जो प्राइम मिनिस्टर है उनको रिस्टोर किया गया है तख्ता पलट के एक महीने के बाद भी। तो आर्टिकल हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप कर क्या सकते हो, एक चीज़ ज़रूर कर लेना, सूडान को मैप में देखना और सूडान के आसपास की जो नेबरिंग कंट्रीज है वो भी मैप में देखना है। देन उसके बाद आकर यहीं पर नीचे कॉमेंट सेक्शन में टाइप करना है। लेकिन उसके बाद आता है एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। अब यहाँ पर आता है एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल। अभी क्या हो रहा है ना कि जो पाकिस्तान की पोर्ट सिटी है ग्वादर, ठीक है, वहाँ पर काफ़ी हद तक प्रोटेस्ट कर रहे हैं लोग। अब लोगों का प्रोटेस्ट क्यों किया जा रहा है, ताकि मतलब प्रोटेस्ट किस चीज़ के अगेंस्ट में कर रहे हैं, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के अंडर में, मतलब कि आप कह सकते हो चाइना के अगेंस्ट में ये प्रोटेस्ट चल रहा है। रीज़न क्या है, तो देखो यहाँ पर जो बहुत सारे प्रोटेस्ट चल रहे हैं ये पाकिस्तान की पोर्ट सिटी के अंदर, खासकर ग्वादर के अंदर, ये सब चल रहे हैं अननेसेसरी चेक पॉइंट्स की वजह से। बहुत सारे ए, मतलब फालतू के चेक पॉइंट्स लगा रखे हैं जिसकी वजह से लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, जिसकी वजह से आप कह सकते हो बहुत ज़्यादा वाटर का शॉर्टेज हुआ है वहाँ पर, इलेक्ट्रिसिटी का शॉर्टेज देखने को मिलेगा, बहुत सारे लाइवलीहुड के ऊपर थ्रेट देखने को मिला, एक तरीके से बहुत सारे आप कह सकते हो कि आ, मतलब कि एक, जो बहुत सारे लोग अपना कमाते खाते हैं, ठीक है, उनकी रोजी रोटी के ऊपर काफ़ी बड़ी दिक्कत देखने को मिली है, जिसकी वजह से लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और ये प्रोटेस्ट किया गया है चाइना के जो मल्टी बिलियन डॉलर एक तरीके से प्रोजेक्ट है जिसका नाम है belt and road initiative project. इसके बारे में आपको मालूम होगा चाइना का एक प्रोजेक्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं belt belt and road initiative. मैं आपको दिखाता हूँ अभी मैप में। तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अंडर में ही चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को भी डेवलप किया गया है। इसके बारे में आपको एक आइडिया रखना है, ठीक है। अब जो प्रोटेस्ट है इसको पूरी तरह से ऑर्गेनाइज किया है, जो भी वर्कर्स हैं कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ के, इन्होंने यहाँ पर इसको ऑर्गेनाइज किया है। और यहाँ पर आज के टाइम पर काफ़ी हद तक ये बवाल चलता हुआ हम लोग को नजर आ रहा है। लेकिन ये कहीं नहीं पूछा जाएगा कि प्रोटेस्ट कहाँ पर चल रहा है, क्यों चल रहा है, कुछ नहीं पूछने वाले। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में और जो चाइना चाइना का ये जो वन बेल्ट रोड इनिशिएटिव है इसके बारे में, ठीक है। मैं आप लोग को दिखाता हूँ मैप में, आ, एक मिनट रुक जाओ। तो ये आप लोग देख पा रहे होंगे, ये है सी पैक, ठीक है, जिसको हम लोग चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर बोलते हैं। इधर आपको इंडिया का मैप दिख रहा है, पीछे पाकिस्तान है, ये ग्वादर पोर्ट है जहां पर प्रोटेस्ट चल रहा है, ठीक है। उसके बाद ये चाइना का एरिया आपको देखने को मिलेगा कशगर, ठीक है। इसी एरिया के अंदर ये आप देख सकते हो ये डिस्प्यूट चल रहा है। अब क्या हो रहा है, ये हमारा सी पैक वाला प्रोजेक्ट है, ठीक है। ये एक तरीके से यहाँ पर आप देख पाओगे पी ओ के वाले रीजन से निकाला गया है और ये जो प्रोजेक्ट है इसी के अंडर में यहाँ पर काफ़ी हद तक प्रोटेस्ट किया जा रहा है, इसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट किया जा रहा है, ताकि लोग कह रहे हैं कि यहाँ पर बहुत सारी अननेसेसरी चेक पॉइंट्स को लगा रखा है, जिसकी वजह से बहुत सारा नुकसान हो रहा है आम नागरिक को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बताया था चाइना का one belt one road initiative के बारे में। तो आप देख पाओगे ये belt and road initiative project है जिसमें चाइना ने पूरी फोकस किया है कि हम लोग कनेक्ट कर सकें दुनिया भर की बहुत सारी कंट्रीज़ को, चाहे वो सी के माध्यम से हो, ठीक है, समुद्र के माध्यम से हो, चाहे वो यहाँ पर लैंड रूट के माध्यम से हो, तो ये यहाँ पर कनेक्ट करने की चर्चा की जाती है, ठीक है। यहीं पर आप लोग देख पाओगे एक तरीके से ये China Pakistan economic corridor project भी आपको देखने को मिलेगा इस वाले रीजन के अंदर, ठीक है। इसके बारे में आप लोग यहाँ पर एक आइडिया रख सकते हो। आगे बढ़ेंगे, हाँ आगे नहीं बढ़ेंगे, एक मिनट एक चीज़ और देखेंगे। अभी मैंने आपको बताया था एक टाइगर रिजर्व के बारे में जिसका नाम है तडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व, ठीक है। ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र के अंदर है। ये आपको इस जगह पर देखने को मिलेगा। टाइगर रिजर्व के रिगार्डिंग मैंने पूरा का पूरा ये जो मैप है ये आपको प्रोवाइड करवा दिया है टेलीग्राम पर, इसको भी आप लोग जाकर देख सकते हो, ठीक है। सारे यहाँ पर टाइगर रिजर्व्स के बारे में चीज़ें मेंशन है कि कहाँ कहाँ पर एग्जैक्टली लोकेटेड हैं। तो ये हमारे कुछ आर्टिकल्स हुए। देन उसके बाद आज मंडे है, मंडे में जो बिजनेस सेक्शन होता है वो नहीं आता, ठीक है, इकोनॉमिक आर्टिकल्स नहीं आते हैं। अब डायरेक्टली चलेंगे हम लोग अपने एडिटोरियल पर, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। तो पहला एडिटोरियल हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में। कल ये आर्टिकल हमने पेज नंबर वन पे भी डिस्कस किया था कि अभी यहाँ पर बहुत सारे शहर को एक तरीके से सफाई के मामले में उनको टॉप अवार्ड की रैंकिंग दी गई है, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। आर्टिकल बेकार है, यहाँ पर फार्म लॉस के बारे में अगेन डिस्कशन किया गया जो कि हम लोग ऑलरेडी चर्चा करते हुए आ रहे हैं। उसके बाद इस आर्टिकल पर एक बार नज़र मारेंगे। यहाँ पर चर्चा की गई है जो चाइना की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ हैं, मतलब चाइना जो है न्यूक्लियर वेपन्स के मामले में काफ़ी अच्छा कर रहा है और आज के टाइम पर इससे भारत को कंसर्न हो सकता है, तो डिस्कस करेंगे इसके बारे में। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल रशिया और यूक्रेन के बीच के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में चर्चा की गई है। इस आर्टिकल में, इस एडिटोरियल में ऑथर ने बोला है कि जो एक मिन्स्क एग्रीमेंट हुआ था उसी मिन्स्क एग्रीमेंट को वापस से रिवाइव कर सकते हैं हम लोग। तो मिन्स्क एग्रीमेंट क्या था मैं आप लोग को यहाँ पर समझाऊंगा, ठीक है। बहुत पुराना एग्रीमेंट है, अच्छे से समझेंगे हम लोग। उसके बाद यहाँ पर एक आर्टिकल ये वाला है, यहाँ पर ऑथर ने काफ़ी अच्छे से बताया है कि देखो आज के टाइम पर जो डेटा होना चाहिए वो एक रिलायबल डेटा होना चाहिए। लेकिन आज के टाइम पर क्या है, देखो हमारे पास डेटा के लिए काफ़ी सारी चीज़ें हैं, लेकिन बहुत सारे डेटा यहाँ पर अलग तरीके से आता है जिसके ऊपर हम लोग आंख बंद करके बिलीव नहीं कर सकते। इसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। ऑथर ने इस चीज़ के बारे में मैंशन किया है। एक आर्टिकल यहाँ पर यह भी है, इसके बारे में मैं आप लोग को एक ओवरव्यू दे दूंगा ताकि आप लोग चीज़ों को क्लियर कर पाओ कि देखो आयुर्वेदा को हम लोग एक रियल साइंस बना सकते हैं। हमने कोरोना वायरस के टाइम पर देखा है आयुर्वेदा को काफ़ी ज़्यादा से बढ़ाया गया, लेकिन बहुत सारे लोगों ने आयुर्वेदा के नाम पे ट्रेड किया, व्यापार काफ़ी भरपूर किया है, काफ़ी कुछ बेचा है इम्यूनिटी बूस्टर के नाम से। लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे कभी-कभी हम लोग देख पाते हैं बहुत सारे लोगों की मेंटालिटी ऐसी है कि आयुर्वेदा यहाँ पर कुछ नहीं करता, बहुत लंबा समय लग जाता है, आयुर्वेदिक स्यूडो साइंस है, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर एक सोच है, ठीक है, तो ये ऐसा ऐसा बोला जाता है। लेकिन यहाँ पर बोला गया आयुर्वेदा को हम लोग एक रियल साइंस बना सकते हैं इसके ऊपर काम करके, तो ऐसा यहाँ पर ऑथर मेंशन कर रहे हैं, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। तो आ, हम लोग लेते हैं सबसे पहले एडिटोरियल को। आ, जो सबसे पहला एडिटोरियल है, चलो हम लोग यहाँ पर इस वाले आर्टिकल को ही उठा लेते हैं, ठीक है, ये वाला आर्टिकल लेते हैं, इंपॉर्टेंट भी है। अभी देखो क्या हुआ है इस आर्टिकल में, क्या क्या चर्चा की गई है, एक एक करके मैं यहाँ पे सारी चीज़ें डिस्कस करता हुआ चलूँगा। यहाँ से सबसे पहली चीज़ आप देख पाओगे अभी हाल ही में क्या हुआ है। आ, पिछले सप्ताह हम लोगों ने देखा कि चाइना और यूएस के बीच में एक वर्चुअल समिट हुआ। वहाँ पर यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं Joe Biden plus Chinese president Xi Jinping, दोनों के बीच में यहाँ पर एक वर्चुअल समिट हुआ। वर्चुअल समिट का मतलब है वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बातचीत हुई। जो बाइडन ने बहुत सारे यहाँ पर आप कह सकते हो कि मुद्दों को उठाया, जैसे कि ताइवान का मुद्दा उठाया कि ताइवान के और चाइना के बहुत बड़े डिस्प्यूट देखने को मिलते हैं। प्लस चाइना के अंदर जो जिंजियांग वाला रीजन है वहाँ पर उइगुर मुस्लिम्स को चाइना काफ़ी बुरी तरह से ट्रीट करता है, वहाँ पर ह्यूमन राइट वॉयलेशन करता है। ये मुद्दा यहाँ पर जो बाइडन ने उठाया। तीसरा मुद्दा जो बाइडन ने ट्रेड डेफिसिट को उठाया कि जो व्यापार के अंदर कमी है चाइना और यूएस के बीच में वो काफ़ी हद तक बढ़ी हुई है, ठीक है, तो इसको लेकर यहाँ सारी चर्चा करी गई थी। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर आप देख पाओगे ना एक चीज़ ये चर्चा की गई है कि चाइना का जो मिलिट्री पावर रिपोर्ट है, ठीक है, इसको एक तरीके से लेकर आया गया और इस मिलिट्री पावर रिपोर्ट को रिलीज़ किया है पेंटागन ने। और यहाँ पर रिलीज़ करते हुए इन्होंने ये बताया है कि आज के टाइम पर जो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना है इसकी जो कैपेबिलिटी है खासकर न्यूक्लियर पावर के अंदर वो काफ़ी बड़ी है, वो काफ़ी इंक्रीज हुई है। मिलिट्री पावर यहाँ पर इसका इंक्रीज होता हुआ नजर आएगा क्योंकि किसी कंट्री के पास न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज इंक्रीज हो रही हैं तो अपने आप में वो कंट्री काफ़ी पावरफुल प्लस यहाँ पर दूसरी कंट्री के ऊपर हावी हो सकती है। ये आप लोग देख पाओगे, ये चीज़ें मेंशन करी गई हैं। देन उसके बाद अगर हम लोग बात करें, ठीक है, अगर इस रिपोर्ट के आने से पहले भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा कंसर्न था। देखो यहाँ पर चर्चा पहले भी की जा रही थी कि जो चाइना है उसके बाद जो कैपेबिलिटीज़ है खासकर न्यूक्लियर पावर की वो काफ़ी ज़्यादा आज के टाइम पर देखने को मिलेंगी, ठीक है। इनकी जो स्ट्रेंथ है एटॉमिक के मामले में बात करें, एटॉम बम्स के मामले में बात करें, एटॉमिक यील्ड हो गया, डिलीवरी कैपेबिलिटीज़ हो गई, ये इन सभी चीज़ के मामले में चाइना आज के टाइम पर काफ़ी तेज़ी से कर, काम कर रहा है। इनफैक्ट कोरोना वायरस के टाइम पर भी चाइना ने बहुत सारे वेपन्स को लॉन्च किया है। दुनिया भर यहाँ पर फोकस नहीं रख पा रही थी हर चीज़ के ऊपर, लेकिन चाइना ने यहाँ पर हर चीज़ के ऊपर फोकस करते हुए यहाँ पर काम किया है अपने डिफेंस सेक्टर के ऊपर। पहले हम बात करते हैं जो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना का जो पूरा का पूरा न्यूक्लियर सेक्टर है इसके साइज़ के बारे में। देखो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये जो पूरा का पूरा न्यूक्लियर सिस्टम है चाइना का, ये लगातार इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। जो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना का न्यूक्लियर आर्सेनल है, अगर हम बात करें तो यहाँ पर लगभग 200 न्यूक्लियर वॉरहेड्स आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। अलग अलग न्यूक्लियर वेपन्स आप देख सकते देख सकते हो, देखने को मिलेंगे, ठीक है। और इसमें से यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो बहुत सारे जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो यूएस के थ्रू डायरेक्ट किए जाते हैं, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। उसका देखो यूएस भी अपने आप में काफ़ी बड़ा है, यूएस के पास भी आपको न्यूक्लियर वेपन्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, एक न्यूक्लियर पावर कंट्री है यूएस भी, लेकिन चाइना भी आज के टाइम पर कम ग्रो नहीं हो रहा है, ये चीज़ें यहाँ पर ऑथर ने मेंशन करी हैं। अब बात करते हैं लो यील्ड वेपन्स के बारे में, जो छोटे वाले वेपन्स होते हैं, छोटे हथियार आप देख पाओगे ना, ठीक है, इसके मामले में चाइना ने काफ़ी काम किया है। जो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना है, इन्होंने लगातार आप कह सकते हो कि बढ़ाया है अपना जो लो यील्ड वेपन्स है, इनको काफ़ी तक बढ़ावा दिया है, ठीक है। और यहाँ पर आप कह सकते हो कि डेवलपमेंट इन चीज़ों के अंदर काफ़ी ज़्यादा किया है, और जो लो यील्ड वेपन्स है ये अपना में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जब भी हम लोग यहाँ पर कोई कन्वेंशनल मिलिट्री ऑपरेशन कर रहे हो तो वहाँ पर हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। टारगेट्स के लिए हम लोग छोटे छोटे चीज़ों के लिए यहाँ पर इन वेपन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आप लोग देख पाओगे। जो lower lower yield warheads basically देखने को मिलते हैं यहाँ पर, इससे चाइना को काफ़ी हद तक हेल्प मिलने वाली है। चाइना को यहाँ पर डैमेज भी कम होगा, प्लस यहाँ पर चाइना इनको आराम से इस्तेमाल भी कर सकता है, सारी जगह पर यहाँ पर इनको वेपन्स को ले जाया जा सकता है, ये आप लोग देख पाओगे। तो चाइना रिसेंटली से मतलब काफ़ी समय लंबे पहले से ही लगातार अपने लो यील्ड वॉरहेड्स के ऊपर काम करता हुआ नजर आएगा। देन उसके बाद अप्रैल 2020 की अगर हम बात करें तो जो यूएस का स्टेट डिपार्टमेंट फाइंडिंग्स है, इन्होंने यहाँ पर बोला है कि देखो आ, क्या है ना कि यहाँ पर कुछ कॉम्प्लाइंस है, देखो आर्म्स को कंट्रोल करने के लिए नॉन प्रोलिफरेशन, मतलब कि यहाँ पर क्या है जैसे कि न्यूक्लियर वेपन्स वगैरह जो वेपन्स होते हैं इनका ज़्यादा फैलावा ना हो, डिसआर्मामेंट एग्रीमेंट करने के लिए कुछ कमिटमेंट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। ये आप देख पाओगे कुछ कमिटमेंट्स करे तो गए थे, लेकिन आज के टाइम पर क्या वो कमिटमेंट्स फॉलो हो रहे हैं, इसके ऊपर अगर हम फोकस करें तो नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। बीजिंग ने यहाँ पर पहले भी रिफ्यूज़ कर दिया था कि यहाँ पर कोई भी परमिशन नहीं मिलेगी कि इनका जो डेटा है वो निकाला जाए, क्योंकि यहाँ पर अगर यहाँ पर बीजिंग यानी चाइना इन चीज़ों को आगे बढ़ाता तो चाइना को अपना कुछ डेटा देना पड़ता था। चाइना ने यहाँ पर सिंपली सी मना कर दिया था कि हम लोग अपने कंट्री का जो डेटा है वो यहाँ पर नहीं निकालेंगे, हम लोग अपने कंट्री का डेटा बाहर नहीं देने वाले हैं, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कि ये तो कुछ रिपोर्ट्स ही बता रही हैं। उसके बाद हम लोग देख पाएंगे कि चाइना के अंदर खुद का जो न्यूक्लियर पावर है वो काफ़ी हद तक वो लोग इंक्रीज कर चुके होंगे ऑलरेडी, ठीक है। यह हम लोगों ने देखा कि जो लो यील्ड न्यूक्लियर वॉरहेड्स है, आज के टाइम पर हम लोग देख पा रहे हैं कि इनकी जो कैपेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा आप देख पाओगे। प्लस उसके बाद और अलग अलग मिसाइल्स आज के टाइम पर चाइना डेवलप करता हुआ नजर आएगा, जैसे पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना का एक मिसाइल है डोंगफेंग, डोंगफेंग 26 यहाँ पर बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। इस मिसाइल आपको देख पाओगे इसने फैला दिया है कहाँ पर, कोरला वाले रीजन पे, जो जिंजियांग वाले रीजन है वहाँ पर फैलाया है। उसके बाद और भी बहुत सारी मिसाइल्स को उन्होंने डेवलप किया है जो कि अपने सारे बॉर्डर एरियाज के अंदर फैला दिए हैं। उसके बाद चाइना ने एक और मिसाइल को डेवलप कर लिया जिसका नाम है J L two submarine launched ballistic missile है। इसकी जो रेंज है वो है सात हज़ार दो सौ किलोमीटर्स की, ठीक है।
अगर आप कह सकते हो तो जो पूरा का पूरा एशिया है, एशिया कॉन्टिनेंट को सभी तरफ से चाइना हिट कर सकता है। तो आज के टाइम पर चाइना के पास क्या पावर्स हैं ये आप देख पाओगे, जो कि ऑथर मेंशन कर रहे हैं। फाइनली बात करें तो चाइना आज के टाइम पर एक तरीके से मूव हो रहा है किसकी तरफ, वार्निंग न्यूक्लियर पोस्टर की तरफ, ठीक है। मतलब हमने देखा मिसाइल्स वगैरह काफ़ी कुछ डेवलप करें हैं, लेकिन अब यहाँ पर न्यूक्लियर वेपन्स की तरफ आप देख पाओगे काफ़ी हद तक इसका झुकाव देखने को मिलेगा, ठीक है, ये हम लोग देख पा रहे हैं। देन उसके बाद आ, क्या है यहाँ पर, अब इन सब चीज़ों को देखते हुए डेफिनेटली भारत को थोड़ा सा कंसर्न तो पैदा होगा कि चाइना की जो कैपेबिलिटीज़ हैं खासकर न्यूक्लियर सेक्टर के अंदर वो काफ़ी ग्रो हो चुकी हैं। सबसे पहली बात जो चाइना का न्यूक्लियर सेक्टर है वो उसके अंदर इतनी ज़्यादा पोटेंशियल आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर इंडिया को काफ़ी हद तक कंसर्न्स पैदा हो सकते हैं, ये हम लोग देख पा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारी बैलिस्टिक मिसाइल्स के बारे में चर्चा की गई है जो कि आपसे कहीं भी डायरेक्टली नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद बोला गया जो चाइना का यहाँ पर ये पूरा का पूरा न्यूक्लियर सिस्टम है, इससे यहाँ पर डैमेज वगैरह काफ़ी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर देखो क्या इंडिया कमज़ोर है, बिल्कुल भी नहीं। इंडिया के पास भी अपने आप, मैंने आप लोग को अभी शायद परसों ही पढ़ाया था कि कितने सारे वेपन्स आपको देखने को मिलेंगे। चाहे हम लोग बात करें सबमरीन्स की तो इंडिया काफ़ी कुछ काम कर रहा है, इंडिया ने भी बहुत सारे वेपन्स को डेवलप करा है, ठीक है। अभी हाल ही में हम लोग एस फोर हंड्रेड सिस्टम को भी परचेज कर रहे हैं, लेकिन S four hundred system China ने भी परचेज कर रखा है रशिया से, यह भी आप लोग को मालूम होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। तो इंडिया को क्या करना पड़ेगा, इंडिया को भी जहाँ पर अपनी कैपेबिलिटी है उसको बढ़ानी पड़ेगी। इंडिया के जो स्ट्रेटेजिक प्लानर्स हैं इनको सोचना पड़ेगा कि हम लोग किस प्रकार से ये न्यूक्लियर बैलेंस लेकर चल सकते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर बोला गया कि हम लोग किस प्रकार से चाइना को टक्कर दे सकते हैं। फाइनली इंडिया को अपना खुद का अटेंशन देना होगा, हम लोग भी न्यूक्लियर आर्सेनल के ऊपर अटेंशन देंगे, चाइना के ऊपर अटेंशन दें, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा है कि चाइना ने पेंडेमिक के टाइम पर भी दो नए नए न्यूक्लियर पावर बैलिस्टिक मिसाइल्स को बनाया है। तो यहाँ पर चाइना लगातार अपने डिफेंस सेक्टर के ऊपर काम कर रहा है। इसी प्रकार से चाइना को ध्यान में रखते हुए इंडिया को भी अपने खुद के जो ऑपरेशन है उसको आगे डेवलप करते हुए अपनी खुद की जो कैपेबिलिटीज़ है उसको हम लोग को आगे बढ़ाना पड़ेगा। ये यहाँ पर मैंशन करा है ऑथर साहब ने, तो आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। उसके बाद आते हैं अगले आर्टिकल के ऊपर। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है रिलायबल डेटा को लेकर, रिलायबल डेटा और एक गुड पॉलिसी। यहाँ पर क्या है ना कि आप देख पाओगे बोला गया कि एक तरीके से यहाँ पर ऑथर बोलते हैं कि सरकार के ऊपर एक ओनस है, एक बर्डन है बेसिकली किसी चीज़ को लेकर के जो सरकार है वो इंश्योर करे कि हम लोग को एक मजबूत सिस्टम की ज़रूरत है, खासकर जो पब्लिक डेटा होता है, पब्लिक डेटा को प्रोड्यूस करने के लिए, पब्लिक डेटा को यूज़ करने के लिए एक अच्छे से सिस्टम की ज़रूरत है, तभी हम लोग एक पब्लिक डेटा को अच्छे से इस्तेमाल कर पाएंगे। तो ये चीज़ यहाँ पर ऑथर ने मेंशन करी है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखो बहुत सारी एविडेंस बेस्ड पॉलिसी मेकिंग आप देख पाओगे भारत के अंदर है। भारत के अंदर बहुत अच्छी तरीके से बहुत सारे अलग-अलग डेटा पब्लिश होते हैं, लेकिन आप तो देख ये भी देखना होगा इसका दूसरा पहलू भी, बहुत सारे डेटा हैं जो कि यहाँ पर एक गलत इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करवा देते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो डेटा है बेसिकली यहाँ पर ये डायरेक्टली आप देख सकोगे कैपेबिलिटी बताता है कि किस प्रकार से प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करना है, इस चीज़ को लेकर सारी चीज़ें बताता है। अगर हम बात करें इमर्जिंग इकॉनमीज़ के अंदर तो इंडिया के आप पास देख पाओगे, इंडिया के पास बहुत सारे relatively robust public data system देखने को मिलेंगे। लेकिन क्या करना है, हम लोग ने सेंसस भी जनरेट करते हैं, आप लोगों को मालूम होगा, जनगणना भी देखते हैं, हर दस साल में जनगणना भी क्रिएट होती है, कुछ सैंपल सर्वेज आते हैं, साल साल में सैंपल सर्वेज आते रहते हैं, कुछ स्पेसिफिक थीम्स वगैरह आते हैं। लेकिन क्या होगा, हमें इन चीज़ों को और मजबूत करना होगा, ठीक है। बहुत सारे केसेस ये देखने को मिलते हैं कि ये जो डेटा आ रहा है हमारे पास, इस डेटा के अंदर भी कहीं ना कहीं कमी होती है या फिर ये डेटा काफ़ी बहुत देर हो जाती है इन लोग को आते आते, तो इन चीज़ों के अंदर सुधार करना होगा, ये यहाँ पर ऑथर बोलते हैं, ठीक है। जो बहुत ज़्यादा एरर्स वगैरह हैं वो एक तरीके से बढ़ते गए हैं, ऐसा हम लोगों ने देखा है। जितना भी डेटा है वो भारत के अंदर आता है, उसके अंदर जो एरर्स हैं, जो गलतियाँ हैं, वो काफ़ी हद तक देखने को मिल जाती हैं। कंसर्न वाली बात क्या है, चिंता वाली बात यह है कि आप लोग देख पाओगे कि जब हम लोग यहाँ पर एक लेटेस्ट डेटा प्रोसेसिंग टेक्नोलॉजीज़ को अप्रूव करते हैं, इसको लेकर आते हैं, इसको अडॉप्ट करते हैं, ठीक है, तो इससे यहाँ पर हम लोग को जब अडॉप्ट कर रहे हैं हम लोग, देखो यहाँ पर क्या हम लोग का फोकस यह है कि हम लोग लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ को लेकर आएँ। अब जब तक लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ को लेकर आएंगे तब तक यहाँ पर क्या होगा, डिले पे डिले हम लोग को देखने को मिलता है और लगातार यहाँ पर देरी होती हुई नजर आ रही है। और आप देख पाओगे कुछ सालों बाद यहाँ पर कुछ कुछ डेटा रिलीज़ होता है, कभी कभी तो यहाँ पर क्या होता है, डेटा रिलीज़ ही नहीं होता है पूरे साल, और सरकार बोल देती है कि आपकी बार डेटा रिलीज़ नहीं हुआ है, नेक्स्ट ईयर रिलीज़ हो जाएगा, ठीक है। ये हम लोग देख पाते हैं। जो ये डिले है आप कह सकते हो यहाँ पर इससे काफ़ी हद तक अफेक्ट पड़ता है खासकर डेटा के ऊपर। और आप देख सकते हो सबसे पहला एग्जाम्पल दिया गया सेंसस के बारे में। हमने जनगणना के बारे में काफ़ी बार डिस्कशन किया है कि जनगणना होती है, लोग का जो पॉपुलेशन है उसकी काउंटिंग वगैरह की जाती है, लेकिन क्या कास्ट सेंसस होता है? कास्ट सेंसस से हमेशा सरकार बचती है, लेकिन आपके पास जब एक अच्छी टेक्नोलॉजी होगी, ठीक है, उस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके आप एक ऑथेंटिक डेटा को लेकर आ सकते हो, कम समय में एक अच्छा डेटा लेकर आ सकते हो, तो उस टेक्नोलॉजी के ऊपर आपको काम करना होगा, ये ऑथर यहाँ पर मेंशन कर रहे हैं। देन उसका दूसरी चीज़ आप देख पाओगे कि अगर हम बात करें पिछले कुछ सालों के अंदर देखा है हमने, सरकार ने कुछ इंट्रोड्यूस किया है, कुछ यहाँ पर चीज़ें लेकर आए हैं जहाँ पर हमने देखा कि जो जीडीपी का एस्टिमेशन है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का जो एस्टिमेशन है, वो जो अंदाज़ा लगाया जाता है वो ऊपर नीचे आप लोग देख पाओगे, इसके अंदर काफ़ी बड़े चेंजेस देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर क्या है कि अगर हम लोग यहाँ पर एक अच्छा डेटा लेकर आ सकें, ठीक है, मतलब एक अच्छी टेक्नोलॉजी लेकर आ सकें, तो उस टेक्नोलॉजी से क्या एक्यूरेसी इंप्रूव नहीं हो सकती? बिल्कुल, यहाँ पर आप देख पाओगे जो एक्यूरेसी, जो सटीकता है ना, वो और ज़्यादा इंप्रूव होगी, ठीक है, क्वालिटी इंप्रूव होगी। लेकिन आज के टाइम पर जो एक अंदाज़ा ही लगाया जाता है कि हाँ भाई जीडीपी इस प्रकार से इंप्रूव होने वाली है, वो यहाँ पर क्या होता है, उसकी वजह से आप कह सकते हो जो क्वालिटी वगैरह है वो काफ़ी हद तक डाउन हो जाती है। तो हम लोग को ज़रूरत है जो हमारा डेटा है उसके अंदर एक एक्यूरेसी, जो सटीकपना है वो काफ़ी अच्छा हो, ये यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं। तीसरी चीज़ यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं, देखो एक सिंपल एक सैंपल सर्वे आता है भारत के अंदर जिसका नाम है monthly household consume consumer expenditure, कि यहाँ पर जो कंज्यूमर है वो यहाँ पर कितना पैसा खर्च रहा है, ठीक है, इसके अंदर इन्फ्लेशन इंडेक्स को कवर किया जाता है, पॉवर्टी लाइन, पॉवर्टी रेशियो को, न्यूट्रिशनल स्टैंडर्ड, सभी चीज़ों को यहाँ पर कवर किया जाता है कि जो कंजम्पशन है बेसिकली कितना हो रहा है, यहाँ पर पैसा कितना खर्चा जा रहा है कंज्यूमर के थ्रू, ये सारी चीज़ें यहाँ पर कवर की जाती हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें बेस्ड होती हैं किसी भी फूड आइटम के कंजम्पशन के ऊपर, ठीक है, ये चीज़ें इस चीज़ों के ऊपर बेस्ड होती है। लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे सरकार भी बहुत सारी चीज़ों का इसमें इस्तेमाल करती है, तो ये अपना में काफ़ी अच्छी चीज़ है।
काफ़ी बेहतरीन चीज़ है, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है? दिक्कत आती यह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नवंबर 2019 में अनाउंस तो किया था कि हम लोग ये वाला डेटा लेकर आएंगे, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर वाला यहाँ पर डेटा तो लेकर आएंगे। तो क्या यहाँ पर डेटा आया? देखो डेटा को कलेक्ट तो किया गया था लेकिन इसको रिलीज़ नहीं किया गया। क्यों? इसकी क्वालिटी बेकार थी। तो क्वालिटी को इंप्रूव करना पड़ेगा। क्वालिटी कैसे इंप्रूव होगी? जब आपके पास नई टेक्नोलॉजीज होंगी, आपके पास मॉडर्न टेक्निक्स होंगी, टेक्निक्स होंगी, तभी आप लोग यहाँ पर इस क्वालिटी को इंप्रूव कर पाओगे। जो भी आज के टाइम पर सर्वेज हैं, आप देख पाओगे लगातार हमने देखा कोरोना वायरस में बहुत सारे सर्वेज कंडक्ट ही नहीं हुए हैं। उसके बाद अब की बार का जो सैंपल सर्वे है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का, बोला जा रहा है दो हज़ार बीस इक्कीस के अंदर कंडक्ट किया जाएगा, दो हज़ार इक्कीस बाईस कंडक्ट किया जाएगा, लेकिन अभी भी हमारे पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है कि सरकार वाकई में इन सर्वेज को अब की बार कंडक्ट कर रही है या नहीं कर रही है। तो अपने आप में एक कंसर्न वाली चीज़ है। तो चैलेंजेस क्या है हमारे पास? जो डिजिटल डेटा कलेक्शन टूल्स हैं, हम लोग जिनका भी इस्तेमाल करते हैं उनको सही करना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, जो डेटा है उनको कलेक्ट करते हैं और कुछ टूल्स इस्तेमाल किए जाते होंगे, कुछ चीज़ें होती होंगी जिस पर हम लोग डेटा को कलेक्शन करते होंगे, तो वो जो टूल्स है बेसिकली उनको हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं, वो टूल्स हम अच्छे इस्तेमाल कर सकते हैं, टेक्निक्स, टेक्निक्स का अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसकी वजह से जो डेटा कलेक्शन है उसके अंदर एक एक्यूरेसी निकल कर आएगी, एक सटीकपना निकल कर आएगा, प्लस एक क्वालिटी डेवलप होगी, जिससे कि जो हमारा डेटा होगा वो काफ़ी ऑथेंटिक डेटा होगा, जो पब्लिक यूज़ के लिए यहाँ पर डेटा ये देखने को मिला करेगा। ये चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। आई होप आपको ये क्लियर हुआ है आर्टिकल के अंदर ये क्या क्या मेंशन किया गया है इन्होंने। मैंने आपको सिंपल शब्दों में यहाँ पर चीज़ें बता दी हैं। देन उसके बाद यहाँ पर बोला कि देखो जब आपके पास एक अच्छी टेक्नोलॉजी होगी तो उसकी मदद से क्या होगा, जो आपका डेटा होगा ना, पब्लिक डेटा, वो एक रिलायबल होगा, उस पर आप विश्वास कर सकते हो, ठीक है। उसका आपका डेटा टाइमली आएगा। अभी तक क्या होता है, टाइम पर कोई डेटा नहीं आता, लोग विश्वास नहीं कर पाते डेटा को लेकर कि हाँ भाई ये डेटा तो फेक है, ऐसे यहाँ पर सरकार ने जनरेट कर दिया होगा। लेकिन जब आप दिखाओगे कि हाँ किस प्रकार से आपने डेटा को जनरेट किया है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर एक टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी, एक अच्छे सिस्टम की ज़रूरत पड़ेगी, एक मॉडर्न टेक्निक की ज़रूरत पड़ेगी, कुछ फ्रेमवर्क्स की, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन की ज़रूरत पड़ेगी। तो इन चीज़ों का इस्तेमाल करके हम लोग अपने पब्लिक डेटा प्रोडक्शन का इस्तेमाल, पब्लिक डेटा प्रोडक्शन को अच्छा कर सकते हैं। ये यहाँ पर ऑथर मेंशन कर रहे हैं। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। उसका एक छोटा सा आर्टिकल आपको नीचे देखने को मिलेगा, इसको रीड कर लेना। देखो आजकल क्या हो रहा है, एडिटोरियल पर एक स्टेट ऑफ प्ले आ रहा है, तो ये हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं आ रहा है, ठीक है, इसको आप लोग छोड़ भी सकते हो। लेकिन यहाँ पर एक आर्टिकल है जिसको मैं चाहूँगा आप लोग रीड करना एक बार। मैं आपको फिर भी ओवरव्यू दे देता हूँ, मैं आप रीड कर चुका हूँ, मैं आपको एक ओवरव्यू दे देता हूँ क्या है बेसिकली। तो हम लोग देख पा रहे हैं कि गुजरात के अंदर लगभग बहुत सारे एरियाज़, बहुत सारे एरियाज़ में क्या होता है, जो एक तरीके से नॉनवेज का फूड स्टॉल होता है, नॉनवेज के ठेले होता है, मीट वगैरह बिकता है वहाँ पर, ठीक है, मीट वगैरह खाने को एक तरीके मतलब सॉरी मीट वगैरह बिकता है उन ठेलों पर, ठीक है, और बहुत सारे लोग उन ठेले को लगाते हैं। अब डेफिनेटली यहाँ पर ठेला लगा रहे हैं तो उससे वो पैसा कमा रहे हैं, अपनी अर्निंग्स को डेवलप कर रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। लेकिन क्या है, गुजरात के अंदर हम लोगों ने देखा है कि बहुत सारे एरियाज़ में खासकर इन्होंने बोला है कि जब से जो ये बीजेपी रूल्ड सिविक बॉडीज़ निकल कर आई हैं, इन्होंने क्या करा, राजकोट के अंदर, भावनगर के अंदर, वडोदरा के अंदर, इन सभी एरियाज़ के अंदर क्या किया है, कुछ इन्होंने यहाँ पर चीज़ों को लॉन्च किया है जो कि इन नॉन वेजिटेरियन फूड जॉइंट्स के अगेंस्ट में जा रही हैं। मतलब कि इन ठेलों को बंद करवाया जा रहा है, इनको हटाया जा रहा है, ठीक है। ओपन में जो ये फूड है ये बिकने से मना किया जा रहा है, ठीक है। ओपन में यहाँ पर नॉन वेजिटेरियन फूड बेचने से बेचने से मना किया जा रहा है। ये यहाँ पर आप देख पाओगे गुजरात के अंदर चीज़ें बनाई गई हैं, ऐसा इस आर्टिकल के अंदर एक्सप्लेन किया गया। देन उसके बाद इन्होंने बोला एक तरफ शराब बिक रही है तो वहाँ पर कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पर नॉन वेजिटेरियन फूड बिक रहा है तो उस पर लोगों को यहाँ पर परेशानी है। प्लस उसके बाद यहाँ पर जो आगे रूल्स एंड रेगुलेशन चलाए जा रहे हैं, यहाँ पर उनके ठेलों को बंद किया जा रहा है, ये अपने आप में एक बहुत चिंता वाली बात है, क्योंकि लोग यहाँ पर इसी से कमा रहे हैं, इसी से खा रहे हैं, ठीक है। तो क्या है यहाँ पर, क्या है उनसे उनकी जो लाइवलीहुड है वो काफ़ी हद तक अफेक्ट होता हुआ नजर आएगा। इन सब चीज़ों के रिस्पॉन्स में, इन सब चीज़ों के रिस्पॉन्स में क्या हुआ है, जो गुजरात के बीजेपी चीफ हैं सी आर पाटिल साहब, इन्होंने बोला है कि देखो भाई कोई भी ऐसा एक्शन अगेंस्ट में नहीं लिया गया है, कोई भी हमने नॉन वेजिटेरियन फूड के अगेंस्ट में एक्शन नहीं लिया है। इनका ये कहना है, इनका कहना है कि हम लोग यहाँ पर मेन फोकस यही कर रहे हैं कि एक तरीके से जो लोग खा रहे हैं, देखो इसके ऊपर हमारा कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, हम लोग यहाँ पर फोकस ये कर रहे हैं कि जो भी बेचा बेचा जा रहा है खाना, जो भी फूड कार्ट्स मिल रहा है, जो भी यहाँ पर खाना मिल रहा है ठेलों पर, वो एक हाइजीन फूड मिले, ठीक है। हम लोग अनहाइजीनिक फूड को यहाँ पर बैन कर रहे हैं, ऐसा और भी कुछ नहीं किया गया है, ऐसा यहाँ पर कोई भी नॉन वेजिटेरियन फूड को टारगेट नहीं किया गया है। तो ये यहाँ पर गुजरात के बीजेपी चीफ निकलकर ये चीज़ बताते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर अगर इस प्रकार के बैन इंपोज करे जाएंगे ना, और इस प्रकार के अगर बैन लगाए जाएंगे तो इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर एक, एक जो हमारी पॉलिटिकल पार्टी है उसका डोमिनेंस देखने को मिलेगा, प्लस जो लोग हैं, लोग आज के टाइम पर कमा के खा रहे हैं, उनकी जो लाइवलीहुड है उसको काफ़ी हद तक खतरा देखने को मिलेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो, ठीक है। तो ये आर्टिकल बेसिकली इंपॉर्टेंट नहीं होता है, लेकिन आज का कुछ ऐसा आर्टिकल है जो कि आप एज ए एग्जाम्पल इस्तेमाल कर सकते हो, इसी वजह से मैंने आप लोग को पढ़ाया। नेक्स्ट एडिटोरियल बात करता है ऑन द ब्रिंक को लेकर। देखो रशिया और यूक्रेन के बीच में अपने आप में बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट है, खासकर 2014 के बाद तो ना रशिया यूक्रेन के बीच का जो विवाद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, ठीक है। अभी क्या बोला गया है, ऑथर ने बोला है कि रशिया और यूक्रेन को दोनों को मिलकर कुछ फॉलो करना चाहिए, वो है मिन्स्क अकॉर्ड। देखो मिन्स्क अकॉर्ड एक अग्रीमेंट हुआ था, मिन्स्क एक जगह है बेलारूस के अंदर, यहीं पर एक एग्रीमेंट हुआ था। उस एग्रीमेंट में चर्चा की गई थी कि जो रशिया और यूक्रेन के बीच में बॉर्डर के बीच में जो डिस्प्यूट देखने को मिलता है उसके अंदर कैसे सुलझाव किया जा सकता है। तो यहाँ पर ऑथर बोलते हैं कि जो ये अग्रीमेंट हुआ था इसको वापस से रिवाइव करने की ज़रूरत है, वापस से इसको लागू करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये बीच में फॉलो नहीं हो पा रहा है, ठीक है। अगर हम इसको वापस से रिवाइव करें ना तो फिर चीज़ें अच्छे से सॉल्व होती हुई नजर आएंगी। रशिया और यूक्रेन का बीच का जो ये डिस्प्यूट है वो थोड़ा सा रिजॉल्व होता हुआ नजर आएगा। मैं आपको थोड़ा सा डिस्प्यूट के बारे में बताता हूँ ताकि आप चीज़ों को अच्छे से कनेक्ट कर पाओ। यहाँ पे हमारे पास कुछ पिक्चर्स वगैरह देखने को मिलेंगी। हाँ, यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो आपको ये देखना होगा, ठीक है। 2014 में क्या हुआ था, ये आपको रशिया देखने को मिलेगा, इधर यूक्रेन देखने को मिलेगा। यूक्रेन के नीचे ही आपको एक रीजन देखने को मिलेगा जिसका नाम है क्रीमिया, है ना। तो रशिया ने क्या करा, 2014 में इस क्रीमिया को एनेक्स कर लिया, इसको यहाँ पर कब्जा लिया। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे रशिया और यूक्रेन के बीच में कुछ बॉर्डर एरियाज हैं, ठीक है। ये कुछ बॉर्डर एरिया है, ये सेपरेटिस्ट कंट्रोल्ड एरिया है, अलग से लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। कौन से, लुगांस्क और दोनेत्स्क, ये कुछ एरिया यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इन्हीं एरियाज के बारे में चर्चा की गई है। इन्हीं एरियाज को लेकर ये मिन्स्क एग्रीमेंट हुआ था। कहाँ पर हुआ था, बेलारूस के अंदर हुआ था। बेलारूस एक कंट्री ऊपर आपको देखने को मिल रही होगी, यहाँ पर एक जगह है मिन्स्क, यहीं पर यहाँ पर अग्रीमेंट हुआ था। इस अग्रीमेंट के अंदर चर्चा की गई कि ये वाला जो एरिया है यहाँ पर कैसे शांति बनाई जा सकती है, क्योंकि यहाँ पर रशिया एक तरफ से भिड़ा पड़ा है और यूक्रेन एक तरफ से भिड़ा पड़ा है, जिसकी वजह से इस बॉर्डर एरिया पर डिस्प्यूट काफ़ी ज़्यादा बढ़े हुए नजर आते हैं। आई होप आपको क्लियर हो चुका है, ठीक है। रशिया और यूक्रेन के बीच में कौन सा रीजन मैंने अभी आपको दिखाया, ये वाला रीजन है, खासकर ये बॉर्डर वाला रीजन है जिसको थोड़ा सा और जूम कर दिया गया है। यहाँ पर ये थोड़ा सा एक तरीके से जूम कम है, तो ये वाला रीजन है, इसको जूम कर दें हम लोग तो कुछ इस प्रकार से ये रीजन नजर आएगा, ठीक है। इसके बारे में आप लोग आइडिया रखना, ठीक है। उसके अंदर यहाँ पर हमने देखा एक लोन लोन्स का आ गया, दोनेत्स्क का आ गया, उसके बाद दोनबास, इस पूरे रीजन को हम लोग दोनबास बोलते हैं। खासकर ये जो यूक्रेन का दोनबास वाला रीजन है, यहाँ पर काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट रहते हैं यूक्रेन और रशिया के बीच में। तो इस कॉन्फ्लिक्ट को सुधार करने के लिए एक अग्रीमेंट हुआ था जिसका नाम है मिन्स्क अग्रीमेंट, ठीक है। मिन्स्क अग्रीमेंट हुआ था और वो मिन्स्क कहाँ पर जगह है आप देख पाओगे बेलारूस के अंदर है। बेलारूस के अंदर ये वाला मिन्स्क आपको देखने को मिलेगा और यहीं पर यह अग्रीमेंट हुआ था। और यह अग्रीमेंट इस प्रकार से हुआ था कि दोनों कंट्रीज़ के जो बॉर्डर डिस्प्यूट हो उनको सॉल्व करने के बारे में चर्चा की गई थी। तो इन्होंने बोला ये अग्रीमेंट है बेसिकली इसको वापस से लागू कर देना चाहिए ताकि इनके बीच का जो डिस्प्यूट है वो रिजॉल्व हो जाए। अब ये इस अग्रीमेंट के अंदर चर्चा क्या की गई थी, इस ऑथर ने यहाँ पर इसके अंदर मेंशन किया है, मैं आपको डायरेक्टली नोट्स की फॉर्म में यहाँ पर समझा रहा हूँ, ठीक है। तो आर्टिकल जीएस पेपर टू के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में ध्यान रखना है। ये लगभग बात है पाँच सितंबर की, फाइव सितंबर 2014 की बात है। कुछ रिप्रेजेंटेटिव्स थे यूक्रेन के, ठीक है, उसका बाद रशिया हो गया, ठीक है, फिर उसका यहाँ पर जो डोनेट्स पीपल रिपब्लिक ये हो गए, मतलब जो अलग से एरिया है, जो बॉर्डर वाला एरिया जो कि मैंने भी आप लोग को मैप में दिखाया था, ये कुछ लोग गए। इनके बीच में एक अग्रीमेंट को इंक किया गया, एक अग्रीमेंट को साइन करवाया गया दो हज़ार चौदह के अंदर, ताकि जो वॉर चल रही है आज के टाइम पर यूक्रेन के दोनबास वाले रीजन में, दोनबास वाला रीजन मैंने अभी आप लोगों को मैप में दिखाया है, ताकि जो ये वॉर चल रही है इस वॉर को रोका जा सके। इसलिए यहाँ पर इस अग्रीमेंट को क्या था, इस अग्रीमेंट ने बहुत सारी कंट्रीज़ को सपोर्ट, बहुत सारी कंट्रीज़ का सपोर्ट मिला है, ठीक है, एक मीडिएशन मिला है, जर्मनी ने मीडिएट किया है, फ्रांस ने मीडिएट किया है इसके अंदर, ठीक है, अग्रीमेंट करवाया था। ये जो अग्रीमेंट है 2014 के अंदर हुआ, ये मैंने आप लोग को समझाया, ठीक है, मतलब पाँच सितंबर 2014 के अंदर यहाँ पर ये अग्रीमेंट देखने को मिला था। इसके अंदर हमने देखा कि रशिया, यूक्रेन, ये सारे रीजन्स आ गए जिन्होंने मिलकर जिनके बीच का जो बॉर्डर डिस्प्यूट है उसके अंदर शांति बनाने के बारे में चर्चा की गई थी। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स, जितने भी मैं आपको ये पॉइंट्स दिखा रहा हूँ, ये सारे पॉइंट्स मैं आप लोगों को बताऊंगा एक एक करके। इस अग्रीमेंट में क्या क्या हुआ है। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर आप देख पाओगे इस अग्रीमेंट का प्रोटोकॉल क्या था। सबसे पहला यहाँ पर अग्रीमेंट के अंदर ये बात बोली गई थी कि क्या होगा, इंस्टेंट बायलैटरल सीज फायर, मतलब कि दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो लगातार गोलियां बालियां चल रही हैं उसको रोका जाएगा। पहला चीज़ ये बोला गया इस अग्रीमेंट के अंदर। दूसरा क्या होगा, यहाँ पर कंफर्म करा जाएगा सुपरवाइजिंग को, एक कंट्री होगी जो कि यहाँ पर सुपरवाइज करने वाली है, और इन सुपरवाइजिंग को साथ ही साथ यहाँ पर जो सीज फायर है, मतलब जो गोलियां वालियाँ रोकने का काम है, इसको कंफर्म कौन करने वाला है, इसको कंफर्म करने वाली बॉडी है ओ एस सी ई, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो कुछ यूरोपियन कंट्रीज हैं। उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर कहा हुआ, हमने तीसरा पॉइंट यहाँ पर आया इस एग्रीमेंट के अंदर, वो था डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। जो पावर है यूक्रेन के वो किसी के हाथ में नहीं रहेंगे, उसको थोड़ा सा बांट दिया जाएगा। जो लोकल गवर्नमेंट प्रोविजनल अरेंजमेंट है ये हम लोग देख पाएंगे कुछ एरियाज़ के अंदर, मतलब जो पावर्स हैं वो अलग से स्पेशल पावर्स हम लोग को देखने को मिलेगी, खासकर जो, जहाँ पर ये डिस्प्यूटेड रीजन है, जो बॉर्डर वाला रीजन है यहाँ पर, ठीक है। ये इस अग्रीमेंट के अंदर बताया गया ताकि जो चीज़ें वो रिजॉल्व हो पाएँ, ये ना हो कि लड़े ना कोई कि हाँ मुझे ये वाला एरिया चाहिए, ठीक है, रशिया कहीं चाहे कि हम लोग को ये वाला एरिया चाहिए, ठीक है। तो क्या हुआ, ये हुआ एग्रीमेंट के अंदर। फिर उसका क्या हुआ, इस एग्रीमेंट में बोला गया एक लॉन्ग लास्टिंग ऑब्जर्वेशन रखा गया है यूक्रेन रशिया बॉर्डर, और यहाँ पर आप कह सकते हो जिनके बीच में डिस्प्यूट है इसको लेकर एक लॉन्ग लास्टिंग ऑब्जर्वेशन रखा जाए। प्लस उसके बाद यहाँ पर कुछ सिक्योरिटी जोन्स है उनको बनाया जाए, सिक्योरिटी जोन बनेंगे बॉर्डर रीजन्स पर तभी इनके डिस्प्यूट कम होंगे। प्लस उसके बाद यहाँ पर जो एक तरीके से कानून के अगेंस्ट में यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों को एक तरीके से आप कह सकते हो कि कैद कर रखा है, अरेस्ट किया गया है, मतलब कि उनको फालतू में अरेस्ट किया गया है, अनलॉफुली अरेस्ट किया गया है, तो उनको छोड़ा जाए, क्योंकि बहुत सारी रशियंस को इधर अरेस्ट कर रखा होगा, इन लोगों ने उधर अरेस्ट कर रखा होगा, तो जो भी लोग यहाँ पर फंसे हुए हैं इस विवाद के अंदर जो बेकसूर है उनको छोड़ा जाए, यहाँ पे बोला गया। उसके बाद यहाँ पर कुछ लॉज वगैरह रखे जाएंगे, एक तरीके से यहाँ पर यह रखा गया था। फिर उसके बाद यहाँ पर इसके अंदर क्या साइन हुआ कि एक नेशनल डायलॉग को रिज्यूम किया जाएगा, कि एक नेशनल डायलॉग होगा जहाँ पर रशिया यूक्रेन मिलकर चर्चा करेंगे, जो चीज़ें उसको रिजॉल्व करने के ऊपर चर्चा करेंगे। उसके बाद जो दोनबास वाला रीजन है वहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन कंडीशन को अच्छा किया जाएगा, इसके ऊपर कुछ एक्शंस लिए जाएंगे, ये इस अग्रीमेंट के अंदर चर्चा की गई थी। तो ये कुछ अग्रीमेंट्स के अंदर चीज़ें बताई गई थी। देन उसके बाद इन्होंने बोला कि देखो आज के टाइम पर बहुत सारे मिलिट्री इक्विपमेंट्स वहाँ पर फैले हुए हैं, ठीक है, बहुत सारे आर्म्ड ग्रुप्स फैले हुए हैं, रशिया के बहुत सारे जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि पुलिस वाले जो रशिया के आर, आर्मी है वो यहाँ पर फैली हुई है, यूक्रेन की आर्मी है जो वहाँ पर फैली हुई है, उनको विड्रॉ किया जाएगा, उनको पुल आउट किया जाएगा वहाँ से, ताकि वहाँ पर शांति बनाई जा सके। उसके बाद इकोनॉमिक रिकवरी के जो प्रोग्राम है वहाँ पर इंप्लीमेंट किए जाएंगे, लागू किए जाएंगे, ताकि दोनबास रीजन को वापस से अच्छा किया जा सके। तो ये यहाँ पर फोकस रखा गया था मिन्स्क अग्रीमेंट के अंदर, ताकि इन दोनों का जो बॉर्डर डिस्प्यूट है वो सही हो जाए। तो यहाँ पर ऑथर क्या बोलते हैं, देखो इन्होंने ऑथर ने मिन्स्क अग्रीमेंट के बारे में सारी चीज़ें बता दी हैं जो कि मैंने अभी आप लोगों को समझाया। फिर एट द लास्ट यहाँ पर ये बोलते हैं कि आज के टाइम पर ज़रूरत क्या है कि इस मिन्स्क अग्रीमेंट को वापस से रिस्टोर किया जाए। अगर हम लोग इस मिन्स्क अग्रीमेंट को वापस से लेकर आते हैं जिसको ये लोग फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो वापस से लेकर आते हैं तो इन कंट्रीज़ के बीच का जो भी विवाद है वो काफ़ी हद तक सही होता हुआ नजर आएगा, वो काफ़ी हद तक इनके विवाद सुलझ जाएंगे, ये यहाँ पर बताया गया। आई होप आपको क्लियर हो चुका है। उसके बाद ये आज का लास्ट आर्टिकल है, देखो ये वाला जो आर्टिकल है बेसिकली इसको आप लोग एक तरीके से कल वाले आर्टिकल में पढ़ सकते हो। इसको मैंने कल ही न्यूज़पेपर एनालिसिस में सबसे पहला आर्टिकल यही समझाया था, पेज नंबर वन पे यही बताया था। आपको मालूम होगा इस आर्टिकल में आप लोग को यहाँ पर ही समझाने वाला था। मैंने एक पिक्चर शेयर किया है ये वाला, तो ये इस पिक्चर को मैंने टेलीग्राम पर भी शेयर किया है। तो इस आर्टिकल को मैंने कल भी आप लोग को समझाया था, तो आप लोग प्लीज़ यहाँ पर कल वाला वीडियो स्टार्टिंग वाला देख सकते हो प्लीज़ यार, ठीक है, इतना तो आप कर ही सकते हो क्योंकि वीडियो फिर काफ़ी लंबा हो जाएगा। मैं नहीं चाहता कि वीडियो एक घंटे का क्रॉस हो जाए। अब हमने क्या करा है कि हमने इसका डिस्कशन किया है, मैं ऑलरेडी इसके बारे में कल ही बता चुका हूँ, बिल्कुल सेम आर्टिकल कल ही मैंने आप लोगों को काफ़ी डिटेल में पढ़ाया था, तो आज भी मैं फिर से यही चीज़ पढ़ाऊंगा तो सही नहीं लगेगी, मतलब अगर पढ़नी है तो डेफिनेटली पढ़ानी चाहिए, बहुत सारे लोग नए नए जुड़ते हैं हमारे साथ। लेकिन इसका जो यहाँ पर पूरा एक्सप्लेनेशन मैंने कल वाले Video में दिया है, कल वाले Video में जो सबसे पहला हमारा पेज है मैंने वहीं पर इसको एक्सप्लेन किया है, तो प्लीज़ आप लोग जाकर उसको एक बार देख लेना। इतना सपोर्ट आप लोग कर सकते हो, इतना सपोर्ट करने पर मतलब यह ऐसा ऐसा नहीं है कि आपको एक्सप्लेनेशन नहीं मिला है, आपको एक्सप्लेनेशन मिल रहा है, आप लोगों को बस खाली जाकर देखना है, ठीक है। कल वाला Video ज़रूर देख लेना, वहाँ पर आपको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। तो मैं नहीं चाहता हूँ Video एक घंटे से ज़्यादा क्रॉस होए, ठीक है। तो ये कुछ आर्टिकल्स थे, I hope आपको सारे एडिटोरियल क्लियर हो चुके हैं, अच्छे से सारे आर्टिकल्स क्लियर हो चुके हैं, नोट्स वगैरह जो भी मैंने प्रोवाइड किए हैं उनको भी जाकर आप लोग एक बार रिव्यू कर सकते हो। एक आर्टिकल ये था, यहाँ पर आयुर्वेदा के बारे में ज़्यादा चर्चा हो रही है, ज़्यादा महत्वपूर्ण आर्टिकल नहीं है, कोई बात नहीं, इसका जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे वो मैं आगे वाले टाइम पर डिस्कस कर दूंगा, तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखो आपके लिए मैं कोई भी चीज़ें नहीं छोड़ता, मुझे पता है आपके लिए हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, तो जो भी कोई भी चीज़ छूटती नहीं है आपके लिए, तो आप बेफिक्र रहा करो। जो भी इसके दो चार पॉइंट होंगे वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। फिलहाल इस आर्टिकल के अंदर कुछ ज़्यादा खास बातें नहीं है, ठीक है। तो इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट Video में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।